स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing session and I hope हमारा audio video video audio audio video video audio एकदम बेहतरीन तरीके से प्रॉपर है। सर आखिर आप आ ही गए। अरे तुम बेचारे कब से बोल रहे थे मई 24 का सजेस्टेड करवाओ सर, है ना, मई 24 का जो एग्जाम पेपर है करवाओ सर, आप करवाओ ना सर, आप दो ना, आप दो ना, तो बस वही लेकर आ गया हूँ। तो अब कैसा होता है, एक तो होता है कि मैं आपको पूरा पेपर बता दूं, बैठ के सॉल्व करूं 3 घंटा, but the efficient way of doing it is trying to see the new questions, क्योंकि जो सेम टू सेम क्वेश्चन है वो आप ऑलरेडी क्लास में कर चुके हो, अपन एल डी आर क्वेश्चन में मार्क करता है, आप उसको लिख के प्रैक्टिस करोगे तो उस, वो ऑलरेडी वहाँ कवर हो चुके हैं। तो इसमें जो नए क्वेश्चन है अपन उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो अच्छा, ये सब करने के पहले जो भी मैं लिखाऊंगा, जो भी मैं मार्क कराऊंगा, सब मेरे टेलीग्राम पे डाल दूंगा। मेरे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो भी मैं सोल्यूशन करवाऊंगा अच्छी तरीके से वो वहाँ डाल दूंगा मैं। तो टाइम सेव करना है तो वहाँ जाना, डाउनलोड कर लेना आराम से, और ज्वाइन भी कर लेना चैनल को, क्योंकि काफ़ी सारी यूजफुल चीज़ें वहाँ आएगी। उसके अलावा सब्सक्राइब किए बिना, अरे रे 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 रे, सब्सक्राइब किए बिना ये सब देखना ही होता है, पहले सब्सक्राइब करना फिर ही देखना, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं हम इसकी पेपर की। तो इसमें अगर मैं बात करूं तो there was only one question which was new, बाकी सारे नॉर्मल क्वेश्चंस थे, आपके क्वेश्चन में मिलेंगे, क्वेश्चन बैंक में मिलेंगे, नंबर चेंज करके पूछ लिया है ना, तो सब कुछ नॉर्मल था सजेस्टेड आंसर में। तो ऑनेस्टली बोलूं मई 24 का अगर मैं आपको कहूँ कि सजेस्टेड में आपको कुछ प्रैक्टिस करना है, that is question number 1, ठीक है। It includes parent plus subsidiary plus associate, ठीक है। इस क्वेश्चन को टैकल कैसे करना चाहिए, ऐसा थोड़ा सा नया क्वेश्चन आया, लेंदी क्वेश्चन आया तो कैसे करना है, वो सबकी बात करूंगा। बस इस क्वेश्चन को जब मैं डिस्कस करूंगा तो मैं इसको मेरे फॉर्मेट में ले आया हूँ, मतलब मेरे जो क्वेश्चन बैंक का फॉर्मेट होता है, तो इसको मैंने अपने इंडेस 110 का पार्ट बना दिया है और ये वहाँ का क्वेश्चन नंबर 12 बन गया। तो जो मेरी लेटेस्ट किताब है, एकदम लेटेस्ट किताब है, उसमें क्वेश्चन नंबर 11 तक, अ, जो M T P R T P का सेक्शन है, वहाँ क्वेश्चन नंबर 11 तक एंड होता था। तो ये क्वेश्चन नंबर 12 से शुरू होगा। तो आपके पास मेरी किताब हो ना हो क्या फ़र्क पड़ता है। सर ये हमको कहाँ से मिलेगा अगर हमारे पास नहीं है तो टेलीग्राम पे डाल दूंगा। इसका जो प्रॉपर वर्जन है बिना किसी मार्किंग का वो भी डालूंगा, इस क्वेश्चन पे जो मार्किंग करूंगा वो भी डालूंगा और इसका सोल्यूशन भी डालूंगा। तो मेन जो डिस्कशन है इस पूरे वीडियो में हम इसी के ऊपर रखने वाले हैं, that is question number 12, ठीक है। तो ये सजेस्टेड में अगर कुछ ढंग का करना है तो इसी के ऊपर आपको फोकस करना है। क्या आपको बात समझ आती है? बस अगर ये समझ आता है तो बिना आपका जरा भी टाइम वेस्ट किए हम शुरू करेंगे इसके डिस्कशन के साथ। ध्यान रखना पूरे पेपर में बाकी सारे क्वेश्चन मैं चाहूंगा आप एक बार देखो, but there is nothing new in that, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ बता दूं आपको स्टार्टिंग में एक बार कि पहले जितने भी क्वेश्चन है रिमेनिंग वाले आप देखो, अच्छा रहेगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी वो पेपर्स में। बट जो नया क्वेश्चन है उसको अपन डिटेल में, विस्तार में, समय से, अच्छे से समय लेकर डिस्कस करेंगे। तैयार हो गाइस? चलो तो फिर शुरू करते हैं, देर किस बात की, आ जाओ। तो basically it is not only a question of, uh, 110, it is also a question of 110 plus Ind AS 28।
आप उसके बिना नहीं कर पाओगे। 28 भी आपको आना चाहिए भाई, ध्यान रखना प्लीज। ओके चलो <coughs> चालू करें। यस, एलडीआर क्वेश्चन है, ये आपके मई 24 के एग्जाम में आया था, ठीक है। और ये क्वेश्चन पता है कैसा है, ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आया ना तो इट वाज समथिंग न्यू, क्योंकि अब तक कोई भी ऐसा क्वेश्चन एग्जिस्ट नहीं करता था आईसीएआई के मॉडल में फाइनल में, जहां पेरेंट हो साथ में सब्सिडरी हो साथ में एसोसिएट हो। बट यस, ऐसा नहीं था कि इट वाज, uh, क्या बोलते हैं, एडजस्टमेंट्स एकदम कुछ नए पूछ लिए, they were within the syllabus. But yes, जब पहली बार ऐसा कोई क्वेश्चन आता है, नया सा आता है, तो घबराता थोड़ा सा बच्चा। और ये कंपलसरी क्वेश्चन में आया था। क्या बात कर रहे हो सर, कंपलसरी में? तो उसको टैकल कैसे करेंगे एग्जाम के अंदर? देखो, जब सीए का पेपर दे रहे हो, इक्का दुक्का तो ऐसे क्वेश्चन निकलेंगे, तो ऐसे क्वेश्चन को टैकल करने का तरीका क्या होता है, इसको एग्जाम में लेटेस्ट स्टेज पे चालू करने का। मतलब जब आपको देख के समझ रहा है कि भाई ये लेंदी क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन बहुत है मैनेजेबल है, इजी है क्वेश्चन, लेकिन टाइम बहुत खाएगा तुम्हारा, क्योंकि एक तो सब्सिडरी साथ में एक एसोसिएट, तो टाइम जाता जाता है ना भाई, है ना। तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे। मैं क्वेश्चन शुरू करने के पहले एक और चीज बताना चाहूंगा, ये पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है, इसमें कुछ एडजस्टमेंट्स भी है। अब इन्होंने क्वेश्चन की ड्राफ्टिंग में दिक्कत कर दी थी एक, ठीक है, डिविडेंड को लेकर, उसका जो लैंग्वेज वो प्रॉपर नहीं था, तो इन्होंने उस चीज के तीन सोल्यूशन बना के दिए हैं, ठीक है, तीन सोल्यूशन। वो बोलता है हमने क्योंकि ड्राफ्टिंग में दिक्कत है, मतलब इसमें क्लैरिटी नहीं है, तो there are three possible scenarios, ठीक है। इन्होंने तीन बार पूरे क्वेश्चन को सॉल्व किया, मतलब किसी बच्चे ने तीनों में से कोई भी अजम्पशन लेकर सॉल्व किया रहेगा तो उसका वो राइट मान के तीन बार सॉल्व किया है। सर हम कौन सा करेंगे, ठीक है, तो एक काम करते हैं, पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ते हैं और मैं बता दूं, मैं आपको तीनों सोल्यूशन सिखाऊंगा, ठीक है। क्यों भाई, ये तो अभी लैंग्वेज में दिक्कत थी, कल को लैंग्वेज ठीक करके पूछ लिया है ना, तब जब लैंग्वेज ठीक करेगा तो क्लियरली बताएगा कि कौन सा वाले पार्ट का पूछा है, ए का पूछा है या एज पर बी पूछा है या एज पर सी पूछा है, तो फंस ना जाए इन लोग। अपने को फंसना नहीं है भाई, अपने हर तरीके से प्रिपेयर होकर चलेंगे, बराबर। तो मैं आपको तीनों सोल्यूशन करवाऊंगा, और ऐसा नहीं है कि तीनों सोल्यूशन एकदम ही अलग है। मान लो 15% 20% थोड़ा चेंज होएगा, बाकी पूरा सोल्यूशन सेम है। और मैं इतना कंसाइज करके आपको शानदार तरीके से पढ़ाऊंगा ना, आपको ए में, बी में, सी में क्या क्या फर्क है सब समझेगा अच्छे तरीके से, ठीक है। बस अब इसके लिए अपने को 110 आना चाहिए और 28 आना चाहिए। 110 में पेरेंट सब्सिडी का कंसोलिडेशन, 28 में पेरेंट और एसोसिएट का सीएफएस, ये आना चाहिए अपने को, बराबर। अगर बेसिक आइडिया है तो काम चल जाएगा, ठीक है। अगर चैप्टर छोड़ रखा है मालूम पड़ा ये मत देखना भाई, समझेगा नहीं फिर, ठीक है। चलो अपन हर चीज को अपने स्टेप्स में करेंगे, इसको भी अपन अपने स्टेप के फॉर्मेट में करेंगे। अब देखो चालू करने के पहले इतना मैं आपको ज्ञान दे रहा हूँ, मतलब कुछ तो है इस क्वेश्चन के अंदर, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलो, और ऐसे क्वेश्चन को एग्जाम में डील कैसे करने का उस पर वापस लास्ट में चर्चा करूंगा, टेंशन मत लेना। अब फिलहाल हम सारे चीजों को छोड़ के इस क्वेश्चन को सॉल्व करने पे फोकस करते हैं, ठीक है। आ जाओ आ जाओ बॉस, करा दूंगा, टेंशन लेने का नहीं भाई, है ना, टेंशन लेना मत, आ जाओ। क्या बोलते हैं सुनना, The accountant mister Ramesh Khanna, Khanna, Khanna भी नहीं Khanna, of H limited submitted with the following information और स्टैंडर्ड बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट। ठीक है, तो एच, एस और ए। ठीक है, तो अब इसमें थोड़ा बैलेंस शीट देने का तरीका थोड़ा कैजुअल है। ऐसा कैसा कैजुअल है सुनना। ये आपका जो इक्विपमेंट है, ठीक है, फिर आपको दे रखा है इन्वेस्टमेंट्स। अब ये एच ने कहाँ कहाँ इन्वेस्ट किया ये दे रखा है, तो एच ने ये एस में इन्वेस्ट किया और एच ने ये ए में इन्वेस्ट किया। ठीक है, तो एस में इन्वेस्ट किया और ए में इन्वेस्ट किया। एस में कितना इन्वेस्ट किया, 14,000 शेयर्स। तो परसेंटेज स्टेक निकालना पड़ेगा ना अपने को, कैसे निकालेंगे? तो आप जाके देखना एस के टोटल शेयर्स कितने हैं। ठीक है, हर एक शेयर का फेस वैल्यू टेन रुपीज है, तो एस के शेयर्स होंगे, अगर आपको नंबर ऑफ शेयर चाहिए तो एक जीरो निकाल दो, तो ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स है टोटल एस के, और ए में है टोटल टेन थाउजेंड शेयर्स, बराबर। अगर आप अभी कंपेयर करोगे तो आउट ऑफ ट्वेंटी थाउजेंड मेरे पास कितने एस में, फोर्टीन थाउजेंड है, मतलब मेरे पास सेवेंटी परसेंट स्टेक है। एंड आउट ऑफ टेन थाउजेंड मेरे पास कितने स्टेक है, फोर थाउजेंड, तो मेरे पास फोर्टी परसेंट स्टेक है। समझा कैसे निकाला, समझा ये वाला पार्ट? आ गया हूं। अब अपने को डेटा देके रखा है, ठीक है। अच्छा, इसमें भी देने का तरीका देखो, हाँ मैं क्या बोला, तरीका देखो कैसा है। पहले पीपी दिया, फिर दो इन्वेस्टमेंट दिए, अब उसका टोटल आउटर कॉलम में दिया है, तो कंफ्यूज मत होना ये क्या है, ये इसका टोटल आउटर कॉलम में। ऐसा देते नहीं इन लोग को, ऐसा एक्चुअली देना चाहिए नहीं था ऐसा। तुमको समझा मैंने क्या बोला, इनको सीधा सीधा देना चाहिए था एच, एस और ए, वो कंफ्यूज करने के लिए आगे अलग दे रखा है कि एस का टोटल करोगे इसका तो ये इतना आ रहा है, करंट का टोटल इतना आ रहा है, वो टाइम पास करके रखा है, वो ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना उसमें, अपन करेंगे आगे। फिर बाकी आपको डेटा देके रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। Following additional information is available in respect of this companies, ठीक है, अपने को एडजस्टमेंट दिए हुए बहुत सारे अभी देख लो क्या क्या बोलते हैं। सबसे पहला, H limited purchase the shares in S on thirty first October. ये क्या बन जाएगी, ये आपकी बनेगी डेट ऑफ एक्विजिशन। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को परचेज किया, मतलब प्री में कितने महीने, प्री में छह नहीं सात महीने आएंगे, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, सात महीने, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक है ना, इसलिए आगे। और when retained earnings of S was five lakhs. अब खास बात यह है, नॉर्मली इन लोग क्या करते थे अपने साथ, इन लोग अपने को बोलते थे एक्विजिशन साल के बीच में किया है और रिटेन्ड अर्निंग्स डे वन का दिया करते थे। इन्होंने ऐसा नहीं किया, इन लोग अच्छे लोग हैं, इन लोगों को बोलो थैंक यू। क्यों? इन्होंने बोला जिस दिन एक्वायर किया उसी दिन का रिटेन अर्निंग्स दिया हुआ अपने को एस का, मतलब ये जो पांच लाख रिटेन अर्निंग्स है ये ऑलरेडी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी थ्री का है। तो क्या इसमें मैं टाइम एडजस्टमेंट करूंगा? The answer is no, no time adjustment is required, क्योंकि डायरेक्टली आपको उसी दिन का दे रखा है। परफेक्ट आंसर, तुमको समझा? तो सब्सिडी के रिटर्न अर्निंग्स किधर है, मैं लिख दूं इधर, ये सात लाख का रिटर्न अर्निंग्स था, इसमें से फाइव लैक्स आपके प्री में आ जाएगा और बाकी ढाई लाख आपका पोस्ट में आ जाएगा। ये इधर ही लिखने से अपने लिए थोड़ी आसानी सी हो जाएगी और कुछ नहीं, ठीक है। करना मत टाइम एडजस्टमेंट है, normally we are used to doing it, तो वहाँ इंसान अगर क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़े तो फंसेगा, ठीक है। उसके अलावा and the shares in A limited, A अपनी एसोसिएट है, देखो जिसमें अपना स्टेक सेवेंटी है वो सब्सिडी, जिसमें अपना स्टेक फोर्टी है वो एसोसिएट, ठीक है। तो ए का were acquired on thirty June twenty three when its retained earnings stood at one lakh seventy five thousand. तो अगर मैं ए की बात करूं, ए किधर है, ये रहा ए, तो ए का प्री वाला बैलेंस कितना है वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, और ए का पोस्ट वाला बैलेंस कितना है, तो one lakh three lakh sorry four lakh twenty four minus one lakh seventy five which will give me two lakh forty nine thousand, बराबर है four lakh twenty four minus one lakh seventy five, हाँ two lakh forty nine thousand आपका कितना आ जाएगा इधर, इसके पोस्ट में आ जाएगा, ठीक है। अच्छा आप बोलोगे सर एसोसिएट में काहे प्री पोस्ट कर रहे हो, एसोसिएट में काहे प्री पोस्ट कर रहे हो? अरे सुनो ना मेरी बात, शायद एसोसिएट का आईएनए डेट ऑफ एक्विजिशन का डायरेक्टली अवेलेबल ना हो, तो अपने जितने भी क्वेश्चन एसोसिएट में किए वहां डायरेक्टली आईएनए दिया होता था फेयर वैल्यू के हिसाब से, शायद ना दिया रहे, तो एसोसिएट का भी तो आईएनए अपन equity capital plus other equity pre वाला करके निकाल सकते हैं ना। क्यों निकालेंगे आईएनए? एसोसिएट वाले केस में डे वन पे करते हैं ना कैलकुलेशन ऑफ गुडविल या कैपिटल रिजर्व, उसके लिए लगता है अपने को। अच्छा उसके अलावा पोस्ट का क्यों काम आएगा? एसोसिएट के पोस्ट के सारे प्रॉफिट में अपना हिस्सा होता है ना यार। एसोसिएट ने पोस्ट में पीरियड में प्रॉफिट कमाया, अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। एसोसिएट ने पोस्ट में ओसीआई प्रॉफिट कमाया, अपना प्रॉफिट बढ़ेगा। तो वैसे ही एसोसिएट का पोस्ट का रिजर्व्स बढ़ा है तो अपना भी प्रॉफिट, अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा ना यार, तो इसलिए ये काम आएगा अपने को। करेंगे, टेंशन मत लो। तो ये पहला एडजस्टमेंट था, कोई दिक्कत नहीं है। फिर बोलता है inventory in inventory of A limited as on thirty first March twenty four include inventory valued at sixty thousand which has been purchased from H limited on first Jan twenty four at cost plus twenty percent. अगर आप ध्यान से देखोगे ये ट्रांजेक्शन किन के बीच में, ये ट्रांजेक्शन एच और ए के बीच में, मतलब पेरेंट और पेरेंट और एसोसिएट के बीच में, सब्सिडरी यहाँ पिक्चर में नहीं आती है, ठीक है। तो आप हमेशा ये देखना किसने किसको बेचा। तो वो बोलता है ए के पास इन्वेंट्री थी which had been purchased from H. तो एक काम करते हैं ना, एक काम करते हैं ना, इधर आओ, मैंने ये क्वेश्चन को है ना, एक सेकेंड ऐड पेज, हाँ इधर आओ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक सेकेंड ना, हाँ आगे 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 आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व एलडीआर। मैं एक छोटा सा वर्किंग नोट पहले बना के रख लेता हूँ, वर्किंग नोट, अब ये यूआरपी को लेकर है, ठीक है। किसने किसको बेचा? एच ने बेचा है ए को, है ना। तो ये अगर आप ध्यान से देखोगे, H sold to H, H sorry H sold to A, तो ये है पेरेंट, ये है एसोसिएट, ठीक है। तो ये कौन सा टाइप का ट्रांजैक्शन होता है? अगर आप ध्यान से देखोगे, बड़े ने बेचा छोटे को, तो ये डाउनस्ट्रीम होता है, ठीक है। अब द क्वेश्चन इज, इसमें अपन एलिमिनेट करेंगे, प्रॉफिट एलिमेंट क्या रहेगा? तो नॉर्मली ऐसा होता है, cost plus profit is equal to sales, बराबर। अब आपको जो वैल्यू दे रखी है, inventory of A as on thirty first March twenty four included inventory valued at sixty thousand, तो ए के पॉइंट ऑफ व्यू से वैल्यू दे रखा है, बराबर। तो जब आपने बेचा रहेगा ए को, तो जो आपके लिए सेलिंग प्राइस है वो ए के लिए कॉस्ट होगी, बराबर। मतलब ए का अगर वैल्यू सिक्सटी है तो वो इस पूरे ट्रांजेक्शन का सेलिंग प्राइस होगा। मतलब ए के बुक्स में अगर कोई चीज़ पड़ी है तो ए के बुक्स में एज ऑन सेलिंग प्राइस पर पड़ा जो भी पड़ा है, तो अपने को जो सिक्सटी थाउजेंड दे रखा है वो इस हिसाब से दे रखा है। अच्छा, वैसे बाय द वे रेशियो क्या बोला हुआ है? ऐसा बोला हुआ है, cost plus profit is equal to sales. Cost पे ट्वेंटी परसेंट है ना, अब अपना सेल्स दिया हुआ सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़, तो प्रॉफिट एलिमेंट कितना रहेगा भाई? क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो निकलेगा profit element, it will be ten thousand, बराबर। तो ये यूआरपी एलिमिनेट करोगे आप टेन थाउजेंड का। अगर आपने टेन थाउजेंड का यूआरपी एलिमिनेट किया तो कट्टूस लगाओ सर पे, ऐसा लो कट्टूस और लगाओ सर पे। क्यों? अरे भाई अपने और एसोसिएट के बीच में रिश्ता सिर्फ फोर्टी परसेंट का है, तो जो भी होगा सिर्फ फोर्टी परसेंट जितना होगा, तो into parents share that is forty percent. देखो सब्सिडरी होता तो पूरा करते एलिमिनेट, एसोसिएट के साथ अपना रिश्ता जितना उतना करते ना एलिमिनेट, सीखा है ना अपन ने ये चीज। एंट्री क्या आएगी? तो इसकी सीएफएस में एंट्री आएगी consolidated PNL account debit to investment. Consolidated PNL में किसका रिजर्व्स कम करेंगे? ये प्रॉफिट जिसने कमाया उसका रिजर्व कम होएगा। ये प्रॉफिट एच ने कमाया है तो एच का जो रिजर्व्स है, एच का जो कंसोलिडेटेड अदर इक्विटी रहेगा, पेरेंट का जो अदर इक्विटी रहेगा, एच का अपन सीएफएस में दिखाएंगे ना अदर इक्विटी, वहां से कम करेंगे इसको। और दूसरा इफेक्ट आपके इन्वेस्टमेंट से कम होएगा। सर इन्वेस्टमेंट से क्यों? इन्वेस्टमेंट से क्यों? इन्वेस्टमेंट से इसीलिए क्योंकि देखो ये प्रॉफिट चला, ये सॉरी ये इन्वेंट्री चलेगी एसोसिएट के पास, इन्वेंट्री पेरेंट के पास नहीं बची है, बराबर। तो इसलिए अपन इन्वेस्टमेंट कम करेंगे। देखो एसोसिएट का जो भी है हम इन्वेस्टमेंट दिखा रहे हैं, ठीक है। जब हम सीएफएस प्रिपेयर करते हैं तो हम सब्सिडरी के सारे असेट लायबिलिटी टेक ओवर करते हैं, एसोसिएट का हम सिर्फ और सिर्फ सीएफएस में एक इन्वेस्टमेंट दिखाते हैं, investment in associate as per equity method.
हम एसोसिएट का सब कुछ टेक ओवर करते ही नहीं है। तो जब इन्वेंट्री एसोसिएट के बुक्स में पड़ी है, मेरे पास तो नहीं है और मैं वो टेक ओवर भी नहीं कर रहा हूं, तो मैं इन्वेंट्री नहीं गिरा सकता, तो मैं इन्वेस्टमेंट कम करूंगा। सब किया था ना अपन ने सब चीजें यार, यस, फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड जो मेरा इक्विटी मेथड का इन्वेस्टमेंट है उसमें मैं एडजस्ट कर दूंगा, लिख के रख लिया मैंने, ये मेरा हो गया। सबको समझा ये वाला पार्ट? परफेक्ट है सर, चलो आगे बढ़ जाएंगे अपन। तो पहला तो एडजस्टमेंट हो गया, मजा आ गया सर। तीसरा, trade payable of H limited includes 25,000 payable to A limited. Oh ho ho ho. The amount receivable being recorded in the receivables of A. आप बोलोगे सर इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन है, है ना, एक के ट्रेड पेबल में पैसा पड़ा है, एक के ट्रेड रिसीवेबल के अंदर पैसा पड़ा है, एलिमिनेट कर दो। एक सेकेंड, ये ट्रांजैक्शन किसके बीच में? ये एच और ए के बीच में है। This is this is between parent and associate. क्या मैं एसोसिएट को कंसोलिडेट करता हूं क्या मेरे साथ में? The answer is no. Associate का मैं सिर्फ इन्वेस्टमेंट दिखाता हूं। एलिमिनेशन कब होता है? जब एसोसिएट का ट्रेड रिसीवेबल ट्रेड पेबल भी सब सीएफएस में दिख रहा होता। नहीं दिखता है भाई, नहीं दिखता है, तो इसमें क्या करेंगे एलिमिनेट? नहीं, मैंने आपको एसोसिएट में कभी बोला क्या कि trade receivable trade payable eliminate करो? नहीं, क्योंकि एसोसिएट को हम पूरी तरीके से टेक ओवर कर ही नहीं रहे, बराबर। तो जब आपने एसोसिएट का पूरा टेक ओवर किया ही नहीं, एसोसिएट का पूरा टेक ओवर किया ही नहीं आपने, तो आप इंटर कंपनी एलिमिनेट कैसे करोगे? कर ही नहीं पाओगे। हाँ, अगर ये inter company between parent and subsidiary होता तो आप एलिमिनेट करते। एलिमिनेशन की तभी एंट्री क्या आती, करते तो आप एलिमिनेट करते trade payable to trade receivable, मतलब पच्चीस हजार रुपया ट्रेड पेबल से कम, पच्चीस हजार रुपया ट्रेड रिसीवेबल से कम। बट ये आप नहीं करना, क्योंकि this is between parent and associate. No inter company elimination as we are not taking, as we are not taking over the trade receivables of A limited. तुमको चाहिए तो मैं नोट लिखा देता हूं इसके ऊपर, ठीक है। सुनना, ये वर्किंग नोट नंबर वन था ना अपना, ये मैं एक्स्ट्रा ऐसी नोट बना रहा हूं आपके लिए। Working note number two, trade payable and trade receivable is a transaction between parent and associate. Parent है एच, एसोसिएट है ए। लिखना, we do not take over, we do not take over assets and liabilities of A, therefore no inter company Elimination is done. वो ये वो वाला एडजस्टमेंट है, लाल बटन दिख रहा है, नहीं दबाना था, तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, नो एंट्री, कुछ नहीं होएगा। वाह सर, लेकिन तुम सोचो ना एग्जाम के सिनेरियो में बच्चा बैठा है, उसका तो दिमाग चलना चाहिए ना। तुम समझे ये क्वेश्चन मेरे साथ करने में आसान है। I can sympathize with the fact that the students who are giving this question in the exam hall, it is not very easy ना। बट यार तभी तो सीए है ना, थोड़ा बहुत तो ट्रिकीनेस आएगा। अब पूरे पेपर में से ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था, लेकिन बाकी पूरा पेपर किताब से था, तो बच्चे का फोकस वहां होना चाहिए, यहाँ नहीं होना चाहिए। मतलब ये लास्ट में करने का जो मिला बोनस, वो अप्रोच होनी चाहिए आपकी। एनीवेज चलो ठीक है, तो इसकी कोई एंट्री नहीं आएगी। आगे, goodwill in respect of acquisition of S has been fully impaired. Subsidiary का जो गुडविल अप, अपना अराइज होता है on take over of subsidiary, पूरा इंपेयर हो चुका है, ठीक है। तो अब ये इंपेयरमेंट किस में एलोकेट करें, तो देखना पड़ेगा गुडविल फुल है कि पार्शियल है। आगे बढ़ते हैं, recoverable amount of the investment in A exceeds its carrying amount, बराबर। तो मतलब बेसिकली आपका जो इन्वेस्टमेंट एसोसिएट है वो इंपेयर्ड नहीं है। NCI interest is valued at proportionate share of net identifiable asset. NCI है पीएसएनए पे, याद है बताया था। अगर एनसीआई पीएसएनए पे तो दिल पे हाथ रख के बताओ, जो दिल तुम मुझे दे बैठे हो, गुडविल कौन सा रहेगा? अगर NCI P, very good answer, goodwill partial होगा ना। अरे N P for PSNA, P for partial, और अगर गुडविल पार्शियल है तो सिर्फ पेरेंट का है, तो इंपेयरमेंट लॉस भी कौन बेयर करेगा? अकेला पेरेंट बेयर करेगा, अकेला पेरेंट बेयर करेगा भाई। तो ये जितना भी गुडविल आएगा उसका जो भी लॉस है वो सब पेरेंट के रिजर्व से कम होएगा, ठीक है। तो अगर इसकी एंट्री आपको मैं रफ में लिखा हूं तो एंट्री कुछ ऐसी बनेगी, consolidated other equity to goodwill. एक तरफ गुडविल पूरा जीरो हो जाएगा, एक तरफ जो पेरेंट का अदर इक्विटी है वो कम हो जाएगा आपका। अगर ये फुल होता तो फिर लॉस दो लोग में बढ़ता, पेरेंट एनसीआई। ये पार्शियल है तो अकेला पेरेंट बेयर करेगा, सिंपल। मजा आ गया सर, क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ है सर। आगे, ten percent dividend was declared by both H and S. Ten percent dividend declare किया, सिर्फ डिक्लेयर का बोला हुआ है। अब कैसा होता है, डिविडेंड का अकाउंटिंग तब होता है जब वो एजीएम में अप्रूव हो जाए, ठीक है। अब इसमें बोला है कि कंपनी ने डिक्लेयर तो कर दिया, अब एजीएम में अप्रूव हुआ कि नहीं हुआ ये नहीं पता है अपने को। आगे देखो किसने किसने डिक्लेयर किया, एच और एस, मतलब पेरेंट ने डिक्लेयर किया, तो पेरेंट जो भी डिविडेंड देगा अपने शेयर होल्डर्स को देगा। फिर सब्सिडी ने डिविडेंड डिक्लेयर किया तो सब्सिडी जो भी डिविडेंड देगा वो अपने शेयर होल्डर को देगा, बराबर। ऑफकोर्स सब्सिडरी का एक शेयर होल्डर पेरेंट ही है। आगे उसके अलावा whereas A declare dividend of fifteen percent for the year, तो एसोसिएट ने भी डिविडेंड बांटा, तो जैसे ही एसोसिएट डिविडेंड बांटता है, आपको पता है ना in Ind AS twenty eight equity method अपना इन्वेस्टमेंट का वैल्यू गिर जाता है, जो एसोसिएट से अपने को डिविडेंड मिलता है we treat it like a recovery of our investment, तो वो लेस करते हैं अपने इन्वेस्टमेंट। एनीवेज, बट अभी ये डिक्लेयर का बात किया हुआ है, तो ये एडजस्टमेंट कोई ढंग का एडजस्टमेंट है पूरे क्वेश्चन में एज ऑफ नाउ, ठीक है। आगे देखते हैं, on thirty first March twenty four S made a bonus issue. पता है अपन ने बोनस की बातें कर रखी है, एक क्वेश्चन भी था इसके ऊपर जो पास्ट एग्जाम नवंबर 23 का क्वेश्चन था, आपको शायद याद हो ना हो, ना हो, कोई दिक्कत नहीं है। बोनस का इशू किया हुआ है, तो बोनस में कुछ नहीं बोला है, तो आप हमेशा मानना आपके प्री वाले रिजर्व से इशू किया है बोनस, ठीक है। अच्छा, किसने दिया है बोनस? एस ने दिया है, तो एस जब बोनस देगा तो पेरेंट को भी बोनस मिलेगा, ठीक है। एनीवेज, वो किसको मिलेगा उससे फर्क नहीं पड़ता है। जब एस बोनस देगा तो एस का प्री का रिजर्व कम होएगा, हम मानेंगे प्री रिजर्व से दिया हुआ है, तो प्री रिजर्व कम होएगा और आपका इक्विटी शेयर कैपिटल बढ़ेगा। ऐसा क्यों? बोनस की एंट्री पता है क्या क्या होती है? आपका रिजर्व कम हो रहा है और कैपिटल बढ़ रहा है, बस वही एंट्री होती है इसकी, बराबर। आप एंट्री क्या मारते हो, आप एंट्री मारते हो आपके रिजर्व्स कम होते हैं टू इक्विटी शेयर कैपिटल, ये एंट्री होती है। अब कुछ नहीं बोला तो हम मानेंगे प्री से दिया हुआ है, तो इसका इंपैक्ट नेट देखो तो कुछ नहीं आता है, इसका इंपैक्ट नेट में देखो तो कुछ नहीं आता है। पता है क्यों? क्योंकि एक तरफ आप प्री वाला कम करोगे, एक तरफ आप इक्विटी बढ़ाओगे, तो आईएनए उतना का उतना ही रह गया ना। मैं दिखा दूँगा आपको, टेंशन मत लो, बट अपन एडजस्टमेंट कर लेंगे इसका, ठीक है। तो बोनस के बात है। आगे, dividend were declared but were not accounted by all these companies in the books. बोलते हैं जितना भी डिविडेंड बांटा है, नॉर्मली क्या होता है, डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद ये पेरेंट, सब्सिडरी, एसोसिएट, ये सब अपने एसएफएस में अकाउंटिंग करके रखते हैं। तो हम बात करते हैं सीएफएस में क्या करना चाहिए, हम तब बात करते हैं सीएफएस में क्या करना चाहिए। अब इन महारथियों ने इसकी अकाउंटिंग ही नहीं कर रखी है। Dividend were declared but were not accounted by all these companies in the books before the year end. Similarly the bonus issue by S was not reflected in the balance sheet as on thirty first March twenty four. नहीं है बोनस का इफेक्ट तो अपन देंगे। सर डिविडेंड का क्या करना है, यही इसके अंदर लफड़ा था। मैंने बताया था ना क्वेश्चन में तीन सोल्यूशन है। देखो क्या बोलता है, you are required to take a note of the above information available and draw consolidated balance sheet of H limited. Notes to accounts are not required. ठीक है, तो नोट्स टू अकाउंट्स नहीं चाहिए इन लोगों को, चौदह मार्क का क्वेश्चन है। अब देखो पहले ये पढ़ो, सिंस एडजस्टमेंट फाइव एंड सेवन, फाइव एंड सेवन मतलब ये डिविडेंड और ये भी डिविडेंड वाला, of the question state that dividend has been declared by all the entities but no information is provided whether it has been paid or due. In this regard, it may be noted that since dividend is paid for the entire year, it is assumed that as final dividend which is approved in the AGM conducted at a later point from the reporting date. मतलब इट इज पॉसिबल डिक्लेयर तो कर दिया लेकिन वो अप्रूव एजीएम में होने के बाद डिक्लेयर किया है, पहले किया ये नहीं पता अपने को। ऐसा पॉसिबल है कि डिक्लेयर तो आपने आज कर दिया बट वो एजीएम अप्रूव होना बाकी है, तो एजीएम अप्रूव होने के बाद फिर उसका अकाउंटिंग होता है, क्योंकि dividend is a obligation only when it is approved by the shareholders in the AGM. अब accordingly following assumptions are possible based on the alternative solutions have been provided.
ठीक है, तो अभी तीन सोल्यूशन दिया गया है। पहला सबसे आसान, ignore the adjustment for dividend completely as dividend has to be approved in AGM. तो आप बोलोगे मजा ही आ गया सर, पहला यही करना चाहिए हमको, डिविडेंड को इग्नोर ही कर डालो सर, है ना। तो अब मेरा अगर काम चोरी का मन होता <laughs> तो मैं बोलता भाई यही करो, बाकी तो भूल जाओ। लेकिन हम अभी यहाँ एग्जाम का पेपर नहीं लिख रहे बैठ के, हम यहाँ सीख रहे हैं। इन्होंने कल को ये एडजस्टमेंट प्रॉपरली ड्राफ्ट नहीं किया, कल को ठीक करके पूछ लिया, तो फिर आपको बी और सी भी आना चाहिए ना, बराबर। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले ए वाला सीखेंगे, पहले ए वाला कर लेंगे, मान लेंगे डिविडेंड है ही नहीं, मान लो डिविडेंड है ही नहीं, भूल जाओ डिविडेंड को, पहले ये सीखेंगे। बट क्योंकि अगली बार जब एग्जाम में आ जाए तो आपका दिमाग चलना चाहिए, तो मैं आपको बी और सी भी करवा दूंगा, ठीक है। तो आपके लिए होनली एंड सोनली पूरा हो जाएगा। अगेन आई रिपीट, इमेजिन जो बच्चा एग्जाम दे रहा है उसको कितना तकलीफ हुआ रहेगा ना, तुम ड्राफ्टिंग बराबर नहीं करते हो, उस चक्कर में इधर प्रॉब्लम होता ना बच्चे को, वो प्रॉब्लम ना हो इसलिए तीन सोल्यूशन दिए। बच्चा बोलेगा सर ये तीन सोल्यूशन तो हमको तो एक भी नहीं आया था, कोई बात नहीं, अभी सीख लेते हैं अपन, आ जाओ। क्लियर? तो पहले अपन पहला वाला कर लेते हैं, इग्नोर द एडजस्टमेंट कंप्लीटली, ठीक है। आ जाओ इधर, तो हम एक एक करके सॉल्व करेंगे। सर सॉल्व कैसे करना है? कोई नहीं, बस मान लो एक सब्सिडरी के साथ एक एसोसिएट भी है, तो जो स्टेप्स अपन फॉलो करते हैं ना वो सब्सिडरी के लिए फॉलो करेंगे, और एसोसिएट का एक अलग से स्टेप बनाएंगे। वो एसोसिएट का वैल्यू क्या रहेगा सीएफएस में? सीएफएस में एसोसिएट के नाम का सिर्फ दिखता है इन्वेस्टमेंट, बट उसका वैल्यू निकलता है एज पर इक्विटी मेथड, बस वो साथ में करेंगे अपन। तो question becomes little bit lengthy, ठीक है। चलो आ जाओ, अभी मेरा मेन सोल्यूशन स्टार्ट हो रहा है, ऊपर तो वर्किंग नोट था, ठीक है। मैं पहले ऑल्टरनेटिव नंबर ए अज्यूम कर रहा हूँ, I am assuming alternative number A, जिधर आपने क्या किया हुआ है, इग्नोर किया हुआ है किसी भी तरीके का डिविडेंड। मान लो डिविडेंड एग्जिस्ट ही नहीं करता है भाई, ठीक है, मान लो डिविडेंड एग्जिस्ट ही नहीं करता है, ठीक है। अब कैसे करें? कुछ नहीं, बताओ क्या करने का, तुमको सिखाया हुआ है ना मैंने, बताओ। Very good sir, steps follow करने का क्या स्टेप किया, इधर आओ। सबसे पहले मैं सब्सिडी के लिए कर रहा हूँ। For take over of subsidiary in CFS we will follow steps. सबसे पहला स्टेप नंबर वन पीसी, आपने सेवेंटी परसेंट एक्वायर किया, ध्यान रखना। सर पीसी का अमाउंट ही नहीं दिया हुआ है, जब पीसी का अमाउंट ना दिया हुआ रहे तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू देखकर निकलता है ना भाई, है ना, तो कितना रहेगा फाइव लाख सिक्सटी। उसके बाद स्टेप नंबर टू, क्वेश्चन ईजी है वैसे, इतना कुछ है नहीं, आए नहीं, बट वो ये पहली बार करने तकलीफ होगी थोड़ी सी। आईएनए ऑफ सब्सिडरी का आईएनए लेते हैं अपन। अब आईएनए में दो चीजें हैं, एक है equity share capital of S limited, दो तीन लाइन छोड़ के लिखना, फिर आप लिखोगे other equity of S limited. अच्छा इक्विटी कैपिटल कितना दिया हुआ है एस का, जाके देख रिकॉर्ड में, बैलेंस शीट में मिलेगा आपको 2 लाख रुपया, 2 लैक्स, ठीक है। अब आपका ये रहा प्री, आपका ये रहा पोस्ट, ठीक है। प्री में कब तक का आएगा, 31 अक्टूबर 23। पोस्ट में आएगा 1 नवंबर 23 से लेकर 31 मार्च 24, मतलब पोस्ट में आपके 5 महीने आएंगे, 5 मंथ्स। एनीवेज, फिर आपको जो रिजर्व्स का बैलेंस है, जो रिटेन्ड अर्निंग्स का बैलेंस है, रिटेन्ड अर्निंग्स नाम भी यूज किया है ना भाई, देख ले एक बार, हाँ सर वही नाम यूज किया है। तो रिटेन्ड अर्निंग्स आपको ऑलरेडी कब का दिया हुआ है, ये ऑलरेडी एज ऑन 31 अक्टूबर 23 का दिया हुआ है। कितना दिया हुआ था, मार्क किया था ना अपन ने, 5 lakhs pre, 2.5 lakh post. आ जाओ इधर, तो 5 लैक्स आपके प्री में आ जाएगा और 2 लाख फिफ्टी आपके पोस्ट में आ जाएगा। सर मैं टाइम एडजस्टमेंट कर दूं क्या? टाइम एडजस्टमेंट करूं मैं? टाइम एडजस्टमेंट कर मत देना ये की तरह, पहले बता रहा हूं मैं, किया तो लफड़े हो जाएंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी ट्वेंटी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 23 का है, तो करने का जरूरत ही नहीं है। सर और कोई एडजस्टमेंट है क्या? सिर्फ एक एडजस्टमेंट है, वो है बोनस, बराबर। तो क्या करें, बोनस का इफेक्ट देना है क्या? दे देते, इधर आ जाओ, मैं थोड़ा नीचे खिसका दूं क्या स्टेप नंबर 2 को, जगह ही नहीं है। सुनना, बोनस में क्या होता है, it is nothing but capitalisation of reserves. तो रिजर्व्स होंगे कम, कैपिटल बढ़ेगा, तो आप बोलोगे लेस बोनस। अच्छा बोनस कितना दिया भाईजान ने? बोनस उसने दिया है in the ratio of 1 equity share for every 2 shares held, 1 for every 2, मतलब नंबर ऑफ शेयर्स थे कितने, 20,000 था ना, इंटू 1/2 के रेशियो में बोनस दिया हुआ है। तो मैं इधर ब्रैकेट में करूँ वर्किंग, 20,000 शेयर्स इंटू 1/2, तो आपको मिलेंगे शेयर्स कितने मिलेंगे, 10,000। अरे बट आपको इंटू रुपीज 10 भी तो करना पड़ेगा ना, फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, फेस वैल्यू, यस, तो कितना आएगा, 1 लाख। तो आप 1 लाख प्री से कम करोगे और आप 1 लाख अपने इक्विटी कैपिटल में ऐड कर दोगे, क्योंकि इक्विटी कैपिटल बढ़ता है, रिजर्व्स कम होते हैं। अब एक्चुअली इन्होंने एक लैंग्वेज भी लिखी हुई है, वो बोलते हैं देखो अल्टीमेटली प्री आपके आईएनए का पार्ट बनता है, इक्विटी कैपिटल आपके आईएनए का पार्ट बनता है, तो एक तरफ आप अपना प्री वाला बैलेंस गिरा रहे हो, एक तरफ इक्विटी बढ़ा रहे हो, तो आईएनए पे कोई इंपैक्ट नहीं है इसका, है ना, आईएनए पे कोई इंपैक्ट नहीं है। तो अगर आप इसका इफेक्ट ना लो तो भी ठीक है, बट अपने सेफ साइड पर ले लेने का भाई, क्योंकि इसमें अजम्पशन क्या है कि बोनस प्री से पे हो रहा है, कल को अजम्पशन कुछ और रहेगा तो फिर और प्रॉब्लम होएगी, तो भाई तुम ले लो, लफड़ा मत पालो, समझा? चलो ठीक है। और कोई एडजस्टमेंट है? और कोई एडजस्टमेंट नहीं है। सर यूआरपी का एडजस्टमेंट, अबे यूआरपी में सब्सिडी ने प्रॉफिट नहीं कमाया है, पेरेंट ने कमाया है, पेरेंट के अदर इक्विटी से लेस करेंगे, ठीक है। चलो इधर आएगा फोर लाख, इधर आएगा टू लाख फिफ्टी। गाइस आप लोगों को यहाँ तक क्लियर है क्या? सर डिविडेंड, डिविडेंड हमने अजम्पशन पहले क्या लिया है, डिविडेंड नहीं है, भूल जाओ डिविडेंड को, ठीक है सर। याद है आदत रखना है टोटल आईएनए लिखने का। टोटल आईएनए में क्या रहेगा, इक्विटी कैपिटल प्लस प्री वाला अदर इक्विटी। अच्छा इक्विटी कैपिटल कितना है, दो लाख प्लस एक लाख का बोनस भी है, तो तीन लाख लेके चलना इक्विटी कैपिटल, ठीक है। तो थ्री लाख से कैपिटल प्लस प्री वाला अदर इक्विटी है चार लाख, तो टोटल हो गया सेवन लैक्स। क्या आप सब यहाँ तक हो गाइस मेरे साथ? बोलो यस नो, पिंकी प्रॉमिस, पक्की बात, आपका आईएनए हो गया सर। सर इसका मैं क्या करूँ? कोई नहीं, बांट दो दो लोग के अंदर। एक आपका जो एच लिमिटेड है उसको मिलेगा सेवेंटी परसेंट, और एक जो आपका नन्ना मुन्ना एनसीआई है थर्टी परसेंट उसको मिलेगा। तो सेवेंटी परसेंट आएगा one lakh seventy five thousand और ये आएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड बराबर। जो पेरेंट का शेयर है वो आज जाके आप कंसो अदर इक्विटी में ऐड कर देना। तुमको चाहिए तो मैं लिख देता हूँ इधर, ये मेरे step number five conso other equity में बेसिकली पेरेंट के रिजर्व में ऐड हो जाएगा। और ये जो एनसीआई है, पता है अपन एनसीआई में स्टेप थ्री ए और थ्री बी करते हैं, तो ये मेरे स्टेप थ्री बी में ऐड हो जाएगा, जो ईयर एंड का एनसीआई उसमें ऐड हो जाएगा। खत्म कहानी। आओ तो step number one PC, step number two INA. Guys मुझे याद नहीं आ रहा है अगला स्टेप क्या होता है। अरे पीसी फिर आईएनए, फिर क्या होता है? वेरी गुड, एनसीआई होता है सर। आ जाओ इधर, स्टेप थ्री एनसीआई, थर्टी परसेंट एनसीआई है। गाइस बताया ही नहीं एनसीआई कौन से कौन से वैल्यू पे निकालू, बता रखा है ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन, बोलता है पीएसएनए यूज कर लेना। याद में आया क्या? हाँ यस, पीएसएनए मतलब आईएनए का प्रोपोर्शन। तो आईएनए कितना था मेरा? सेवन लैक्स, उसका थर्टी परसेंट, तो कितना आ जाएगा? Two lakh ten thousand. Very good answer Palak, very good Deepika, very good Shashank, very good Pooja. उसके बाद क्या करेंगे अपन? ऐड, सॉरी ऐड नहीं, ऑन ईयर एंड क्या रहेगा? ईयर एंड, तो एनसीआई ऑन ईयर एंड में सिर्फ एक ही फर्क आएगा, जो ओपनिंग है पहले वो लिखो इनर कॉलम में, बराबर इसमें ऐड कर दो इसका पोस्ट एक्विजिशन का हिस्सा। सब्सिडी ने प्रॉफिट कमाया तो ये भी हिस्सा लेगा ना मामू, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो कितना आ जाएगा? Two lakh eighty five thousand, two lakh eighty five thousand. दो दो एनसीआई क्यों निकाला? एक काम आएगा गुडविल निकालने के लिए, एक काम आएगा कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाने, बनाते टाइम, ध्यान रखना, ठीक है। Step number three done. Step number four, अगर तुम्हारी थोड़ी बुद्धि चल रही है तो गुडविल जीपीपी निकालोगे तो मुझे गुडविल का अमाउंट दे सकते हो क्या guys? Can you give me the amount of goodwill? मेरे को गुड्डू गुड्डू का अमाउंट दोगे? गुड्डू गुड्डू बताओ। पीसी सेवेंटी परसेंट के लिए कितना था? ऊपर जाके देख, जाके देख रिकॉर्ड में मिलेगा five lakh sixty plus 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 NCI thirty percent. अब ये की तरह टू एटी फाइव मत ऐड कर देना, ए डेट ऑफ एक्विजिशन का गुडविल चाहिए, डेट ऑफ एक्विजिशन का एनसीआई कंसिडर करना, ध्यान रखना, ऑन डेट ऑफ एक्विजिशन वाला तो कितना है, two lakh ten thousand less I N A hundred percent. Very good answer Kritarth, very good. Seven lakh less करोगे तो गुड्डू आएगा सेवेंटी थाउजेंड का। आपको याद है ना मेरा एनसीआई नन्ना मुन्ना एनसीआई पीएसएनए पे है, तो जो गुडविल आएगा ये पार्शियल आएगा। अब गुडविल के साथ क्या हुआ था, गुडविल के साथ वेरी गुड धोखा हुआ था। धोखा क्यों? ये बेचारा इंपेयर हो गया था, पूरा इंपेयर हो गया था। ये मैं नहीं बोलता, वो खुद यही बोलते, बराबर। तो गुडविल ऑन ईयर एंड कितना बचेगा, इल्ले शून्य, नील। इस इंपेयरमेंट की प्यारी प्यारी एंट्री दे दोगे मुझे, प्यारी प्यारी एंट्री, इसकी मांगी नहीं एंट्री बट अपने रिकॉर्ड के लिए। Consolidated other equity to goodwill seventy thousand, seventy thousand. ये आप क्योंकि पार्शियल है तो allocate only in parent, allocate only to parent, मतलब पेरेंट के अदर इक्विटी से अपन लेस कर देंगे सर। मजा आ गया sir, very good, very good answer. तुम लोग क्या जवाब दे रहे हो, मजा आ रहा है मेरे को करने में यार। तुम ऐसा जवाब दोगे तो मजा नहीं आ जाएगा। हाँ, फिर आएगा स्टेप नंबर फाइव, बनाते ना अपन प्यारा प्यारा कंसोलिडेटेड अदर इक्विटी। सबसे पहले आप लिखना इसमें पेरेंट का अदर इक्विटी। सबसे पहले आप क्या लिखोगे, पेरेंट का अदर इक्विटी। कहां से मिलेगा सर, बैलेंस शीट से मिलेगा सर, नाइन लैक्स, तो नाइन लैक्स लिख देंगे पहले, ठीक है। अब है ना यहाँ एक सब्सिडरी भी है और यहाँ एक एसोसिएट भी है, तो सिंप्लिसिटी पर्पस के लिए मैं पहले ऐसे लिखूंगा, जितने भी सब्सिडरी को लेकर एडजस्टमेंट्स है पहले मैं वो करूंगा। तो ऊपर से चालू करना सबसे पहले, ये यूआरपी क्या सब्सिडरी वाला था क्या नहीं, इसको बाद में देखते हैं। उसके बाद सब्सिडरी के पोस्ट में मेरा हिस्सा वन लाख सेवेंटी फाइव, ये रिकॉर्ड कर लूं मैं, सब्सिडरी के पोस्ट में मेरा हिस्सा one lakh seventy five, can I record this? Yes sir, करो रिकॉर्ड। तो add post acquisition profit of S one lakh seventy five thousand. उसके अलावा और क्या था, और क्या था, गुडविल, गुडविल लॉस, तो less, less impairment of goodwill सेवेंटी थाउजेंड। क्या इसके अलावा और कुछ दिखा आपको? मेरे को लगता है यही दो ही था फिलहाल के लिए, ठीक है, फिलहाल के लिए ये दो ही था। सर क्लोज मत करना इसको, क्लोज मत करना, क्यों? अभी इसमें एसोसिएट के एडजस्टमेंट्स आने बाकी है ना, है ना, तो ये अच्छा क्वेश्चन है, एसोसिएट के एडजस्टमेंट का क्या इंपैक्ट है वो देखने के लिए, ठीक है, करते हैं अपन। तो ये मेरा सब्सिडरी क्लोज हो गया, सब्सिडरी क्लोज हो गया मेरा। अब मैं एसोसिएट का इन्वेस्टमेंट का वैल्यू निकालूंगा, ठीक है, तो एक पांच लाइन छोड़ देना सेफर साइड पे रहने के लिए, ठीक है। अब मैं बात करूंगा, पूजा बोलते इतना ही था, इतना ही था, बट वही है ना कि एग्जाम में बेचारा बच्चा पहली बार करा था फंसेगा थोड़ा सा, और कुछ नहीं, ठीक है, आ जाओ। लेकिन जिस बच्चे का कंसेप्ट क्लियर है ना वो थोड़ा बहुत तो टैकल कर पाएगा इसको, ठीक है, क्योंकि इसमें डिविडेंड ही है ना, वो फंसा डिविडेंड के अंदर, वहां फंसेगा ना बच्चा, यहां नहीं फंसेगा वो, ठीक है। आ जाओ इधर, अब बात करेंगे हम investment in A limited as per equity method. अच्छा, इस केस में सबसे पहले कैलकुलेशन क्या करना होता है सुनना। सबसे पहले आप कैलकुलेशन करते हो ऑफ गुडविल या कैपिटल रिजर्व, या तो वर्ड जीबीपी बोल दो या कैपिटल रिजर्व बोल दो, बात तो एक ही है, सुन लो। तो सबसे पहले इसमें आता है calculation of goodwill slash capital reserve in case of A limited. जो अपना असोस, अरे निकालते हैं ना अपन, याद है क्या, गुडविल रहेगा तो उसे डिस्क्लोज करने का, कैपिटल रिजर्व रहेगा तो रिकॉर्ड कर, जीबीपी रहेगा तो रिकॉर्ड करने का, जीबीपी भी बोल सकते हैं इसको, यस और नो, यस। अच्छा, तो सबसे पहले मेरे को क्या चाहिए, पीसी। आपने 40% एक्वायर किया। सर कैसे मिला 40%? स्टार्टिंग में देखा था ना अपन, आपके पास 4000 शेयर्स है, तो आपने 40% एक्वायर किया गाइस, ठीक है, यस। उसके अलावा, उसके अलावा अब आपको चाहिए पीसी। पीसी कैसे मिलेगा? जितना आपने एक्वायर किया, कितने में एक्वायर किया 40% आपने 1 लाख में एक्वायर किया, 1 लाख में एक्वायर किया, ठीक है। उसके बाद आपको चाहिए आईएनए एसोसिएट के। अब जितने भी आपने छोटे छोटे क्वेश्चन किए वहां डायरेक्टली आईएनए का फेयर वैल्यू दिया होता था, यहाँ दिया हुआ ही नहीं है, तो कैसे निकालेंगे? जब भी आईएनए ना दिया हुआ रहे तो आप लेना इक्विटी कैपिटल प्लस प्री वाला अदर इक्विटी। तो मेरे एसोसिएट का इक्विटी कैपिटल कितना है, 1 लाख है, और उसका अदर इक्विटी प्री में कितना था, 1.75, तो आईएनए हो गया 2.75। बट मेरे को आईएनए का सिर्फ 40% चाहिए ना, तो मैं ऐसा बोल दूंगा 1 lakh is my equity share capital of A plus pre वाला अदर इक्विटी इज 1,75,000, इसका 40%। क्या मुझे बताओगे कितना आएगा? तो टू लाख सेवेंटी फाइव का 40% आएगा 1,10,000।
बताओ गुडविल की कैपिटल रिजर्व, ये तो मुझे जीबीपी या कैपिटल रिजर्व जैसा आ रहा है, मुझे नेगेटिव है तो उतना ही आएगा ना। अगर कैपिटल रिजर्व है तो हम इसको रिकॉग्नाइज करते हैं। अब सर इसकी एंट्री क्या बनाएंगे, इसकी एंट्री क्या बनाएंगे, इसकी जनरल एंट्री क्या बनेगी? एक तो आपका कैपिटल रिजर्व बुक करना है तो capital reserve has a credit balance, तो आप बोल देना टू कैपिटल रिजर्व। बेसिकली आपका अदर इक्विटी बढ़ जाएगा कंसोलिडेटेड वाला, और डेबिट करोगे इन्वेस्टमेंट की वैल्यू, मतलब इसका एक इफेक्ट आपके इन्वेस्टमेंट इन ए लिमिटेड में जाएगा और एक इफेक्ट आपके कंसो अदर इक्विटी में आएगा, कितना, टेन थाउजेंड और टेन थाउजेंड। तो एक काम करूँ क्या मैं, लगे हाथ अदर इक्विटी में इसका इफेक्ट ले लूँ क्या, मैं भूल ना जाऊँ इसलिए, तो आ जाओ एसोसिएट के एडजस्टमेंट में पहला कैपिटल रिजर्व, भाई कैपिटल रिजर्व क्रेडिट हो रहा है मतलब रिजर्व बढ़ेगा आपका, तो ऐड किया मैंने उसको, कंफ्यूज मत होना क्या किया है, ठीक है। अच्छा अब वो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू निकाल ही लेते हैं, investment as per equity method, A limited as per equity method, ठीक है। सबसे पहले आप लिखोगे cost of investment, cost of investment in A limited on date of acquisition, कहां से मिलेगा, जितना आपके इन्वेस्टमेंट का वैल्यू दिख रहा है बैलेंस शीट में, ये था ना ये पीसी जितना पे किया आपने वन लाख। सबसे पहले क्या ऐड करूंगा, ये जो कैपिटल रिजर्व का इफेक्ट है पहले वो ले लो, इस पे इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है अपना, तो अपन बोलेंगे ऐड कैपिटल रिजर्व। देखो गुडविल होता है तो अपन कुछ नहीं करते हैं, गुडविल में अपन से लिखते हैं ब्रैकेट में कि this includes goodwill of this much. Capital reserve है तो रिकॉर्ड करना होता है अपने को, तो कितना है टेन थाउजेंड, पहला चीज। तो इसका मैंने दो इफेक्ट लिया क्या? हाँ सर, एक मैंने इन्वेस्टमेंट में ऐड कर दिया, सेकंड इफेक्ट मेरा कहाँ चला गया, मेरा अदर इक्विटी में ऐड हो गया कैपिटल रिजर्व, ठीक है। अच्छा एसोसिएट को लेकर और क्या एडजस्टमेंट्स होते हैं, तो एक तो होता है एसोसिएट का जो पोस्ट वाला प्रॉफिट है उसमें अपना हिस्सा, एसोसिएट का पोस्ट प्रॉफिट निकाला था ना अपन ने टू पॉइंट फोर नाइन, उसमें अपना हिस्सा आएगा, तो अपन पहले वो ले लेते हैं, बराबर। अच्छा कनिका और सार्थक ने मेरे को एक और एडजस्टमेंट बता ही दिया है, स्पॉइलर मत दो वरना मेरा दुकान बंद हो जाएगा, <laughs> मजाक कर रहा हूँ, चलो इधर आओ। तो बोलेंगे ऐड, क्या ऐड करना है अपने को सबसे पहले, post acquisition share of profit in A limited, इधर ब्रैकेट में वर्किंग दे रहा हूं मैं, ठीक है। टोटल उसका कितना था फोर ट्वेंटी फोर, Less one lakh seventy five pre का था तो आपको पोस्ट वाला मिलेगा, ये मिलेगा two lakh forty nine thousand, बराबर। तो टू लाख फोर्टी नाइन पूरा मत रिकॉर्ड करना भाई, तुम्हारा सिर्फ फोर्टी परसेंट है इसमें, मालूम पड़ा पूरा रिकॉर्ड करके बैठ गए। टू लाख फोर्टी नाइन का forty percent, very good answer, ninety nine six hundred. इसका भी तुमको चाहिए तो मैं देखो कैपिटल रिजर्व के आपको मैं एंट्री दे चुका, इसकी एंट्री क्या होगी सर? एंट्री मारने से आपके आधे दुख दूर हो जाएँगे। इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है तो कंसोलिडेटेड पीएनएल या अदर इक्विटी बोल दो टू इन्वेस्टमेंट। एक्चुअली इसकी एंट्री ऐसी होती है, consolidated PNL to investment, but अपन पीएनएल तो बना नहीं रहे तो अपन ऐड करेंगे इन अदर इक्विटी, ऑप्शन नहीं अपने पास, बराबर। तो कर लूं, एक इफेक्ट तो मेरे इन्वेस्टमेंट में आ गया, सेकंड इफेक्ट कंसो अदर इक्विटी में, तो कर लो add post acquisition share of A, कितना है ninety nine six hundred. Clear guys? दो दो इफेक्ट साथ में लेते हुए चलो वरना कंफ्यूजन हो जाएगा आपको फिर। ठीक है सर, ये भी मेरा हो गया, ओके। उसके अलावा आप सबने बोला सर आपने पता है यूआरपी की बात करी थी, वो कौन लेस करेगा, उसका भी तो इफेक्ट था ना। एक कंसो पीएनएल मतलब एच ने प्रॉफिट कमाया तो एच का अदर इक्विटी कम होएगा और इन्वेस्टमेंट कम होना चाहिए सर। इधर आ जाओ, अरे मैंने उल्टी एंट्री मार दी क्या सर, आप सुबह सुबह बेवड़ा मार के आए sir, sorry. Investment to कंसो अदर इक्विटी, ये एंट्री होगी यार। सर यार आप ऐसे मत करो सर यार, सॉरी, करो ठीक कर दो इसको। क्या है, हल्की हल्की लिटिल लिटिल ले लोगे तो ऐसा हो जाएगा आपके साथ। थैंक यू फॉर रिमाइंडिंग, वरना मैं कर ही देता पूरा का पूरा। ठीक है, हाँ यूआरपी का एंट्री अपन ऊपर मार चुके थे, लेस यूआरपी कितना था, टेन थाउजेंड इंटू फोर्टी परसेंट, तो यहां से यूआरपी होएगा लेस, बराबर, और सेकेंड इफेक्ट आपके कंसो अदर इक्विटी में लेस हो जाएगा यूआरपी। आप चाहिए तो रेफरेंस दे देना, हमने वर्किंग नोट नंबर वन में डिस्कशन किया है इसका, तो दोनों जगह से मैंने लेस कर दिया ताकि मैं भूलूं नहीं। क्लियर क्या? यस, चलो सही हो गया अभी सब कुछ। क्या मुझे आप इन्वेस्टमेंट की वैल्यू दे सकते हो क्या? और कुछ है नहीं मेरे हिसाब से। One lakh plus ten plus ninety nine six hundred minus four thousand, मेरे ख्याल से आ रहा है two lakh five thousand six hundred, two lakh five thousand six hundred. सबको समझा ये वाला पार्ट क्या? चलो क्या मांगिए, बैलेंस शीट बना ले क्या? बना लेते सर, आ जाओ।
Consolidated balance sheet of H limited, year end का पूछा रहेगा मेरे हिसाब से, as on thirty first March twenty four, as on thirty first March twenty four, ठीक है। A good question for understanding point of view, मतलब बहुत कुछ सीखने मिलता है इस क्वेश्चन के अंदर अपने को। From that point of view it is a very good question, ठीक है। चलो हो सके क्वेश्चन खुला रखो, नहीं है तो कोई बात नहीं, मुझे देखते हुए चलो। सबसे पहले पी, अच्छा एक बात ध्यान रखना, जब मैं कंसोलिडेट करूंगा तो क्या मैं एच प्लस एस ये तो करूंगा ही, क्या मैं ए को भी ऐड कर दूंगा येडे की तरह? क्या मैं येडे की तरह ए को भी ऐड कर दूं क्या? कर मत देना, कर मत देना, लफड़े हो जाएंगे भाई पूरे पूरे। हाँ सर नहीं करेंगे, बोलो क्या करेंगे? हवन कराएंगे, हवन कराएंगे, हवन कराएंगे। हाँ ये, ये कर मत देना भाई, पहले बता लफड़े हो जाएंगे पूरे पूरे, ठीक है। वो सिली मिस्टेक बहुत लोग करते हैं। सबसे पहले आपका असेट्स है, असेट्स में आएगा नॉन करंट असेट। ध्यान रखना कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में आपको चाहिए तो मैं लिखाता हूँ, और सुनो मेरी बात, तो मैं ना कंफ्यूजन नहीं करूँ इसलिए आपको लिखाता हूँ। इधर आओ, एक चीज़ लिखाता हूँ, सुनो। एच एस था ना उसका नाम, एच, एच का all asset liability equity other equity, बराबर। जो एस है, एस, एस का all asset and liabilities, S का अपन अदर इक्विटी कैपिटल नहीं लेते, बराबर। और ए का सिर्फ इन्वेस्टमेंट का value as per equity method. देखो अगर तुमने ये मंत्र याद कर लिया ना, ये बहुत खतरनाक तुमको चीज लिखा दिया भाई मैंने, ठीक है। ये, ये ध्यान रखना भाई, एक के है भाई साहब, ये ध्यान रहेगा तो मिस्टेक नहीं करोगे, ठीक है। तो अब इसी बात पे आ जाओ, पीपीई में क्या है, five lakh fifty, four lakh eighty, तो five point five lakh plus four point eight lakh कितना आएगा, टेन लाख थर्टी थाउजेंड, ठीक है। उसके अलावा फिनेंशियल असेट, उसमें है इन्वेस्टमेंट। अब देखो आपको पता है ना सीएफएस में सब्सिडरी का जो इन्वेस्टमेंट है वो एलिमिनेट हो जाता है, बराबर। जो एसोसिएट में इन्वेस्टमेंट है वो वन लाख पे नहीं दिखेगा, वो एज पर इक्विटी मेथड दिखेगा, बराबर। इन्वेस्टमेंट इन ए लिमिटेड ये दिखेगा एज पर इक्विटी मेथड। ये हमको ऊपर से निकल गया था ना, वैल्यू कितना है, two lakh five thousand six hundred. Very good answer.
फॉर्मेट इनका कॉपी करो मस्त टकाटक, इन्होंने प्रॉपर फॉर्मेट में दिया हुआ है ना, कॉपी करना है बस और कुछ नहीं करना है। ये हो गया। फिर आएगा करंट असेट्स आपका, मैं कुछ भूल जाऊँ तो बता देना मुझे, ठीक है। फिर आएगा करंट असेट्स, उसमें पहला है इन्वेंटरी, सिर्फ दो का लेंगे। पेरेंट का कितना है 485, सब्सिडरी का three eighty two five hundred, four lakh eighty five plus three eighty two five hundred. अब इसमें एक लफड़ा पता है क्या करोगे आप? आप बोलोगे सर वो यूआरपी था वो लेस करे क्या? कर मत देना। क्यों? इन्वेंट्री किसके पास पड़ी थी? मैंने क्या बोला, सेल के बाद ये इन्वेंट्री एसोसिएट के पास जा चुकी है, बराबर। एसोसिएट का इन्वेंट्री में टेक ओवर कर रहा हूं क्या? नहीं। इसका मैं दो इफेक्ट दे चुका ऑलरेडी, कंसो पीएनएल टू इन्वेस्टमेंट। इन्वेंट्री अगर मेरे पास होती, मतलब अगर ये बाई चांस अपस्ट्रीम होता, अपस्ट्रीम, तो आप इन्वेस्टमेंट कम करने के बदले इन्वेंटरी कम करते, क्योंकि इन्वेंट्री मेरे पास पड़ी है, बराबर। लेकिन क्योंकि इन्वेंट्री मेरे पास नहीं है, एसोसिएट के पास है, एसोसिएट का इन्वेंट्री मैं नहीं दिखा रहा हूं, तो इसलिए मैंने इन्वेस्टमेंट कम किया। एक बात याद रखो, इन्वेंट्री अगर मेरे पास होती, उल्टा होता ये, इन्वेंट्री मेरे पास होती तो मैं इन्वेस्टमेंट नहीं इन्वेंट्री कम करता, इन्वेस्टमेंट तो कम होता, इन्वेंट्री भी कम होता। वैसा वो अपन देखे यार उसमें अंदर, वो मैंने इंडिया 28 में पता है क्वेश्चन करा था, इलस्ट्रेशन 13 एंड 14, वहां जाकर देख लेना, नहीं समझा तो ठीक है। अभी फिलहाल इस पर फोकस करना, तो इन्वेंट्री मत गिराना। तुमको मैं दिखा देता हूँ, इधर लिख देता हूँ मैं, तुम भाई कंफ्यूज ना हो जाओ इसलिए लिखो, don't reduce URP as inventory is with associate and we are not recording inventory of associate. Don't reduce URP as inventory is with associate and we are not re- recording inventory of associate. ठीक है, ध्यान रखना है बात का, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। तो आपका इन्वेंट्री कितना हो जाएगा? Very good, six eighty seven, sorry six eight sixty seven five hundred. Thank you for the answer, eight sixty seven five hundred. उसके अलावा और क्या है आपके पास? है फाइनेंशियल असेट्स, उसमें सीसीई है और ट्रेड रिसीवेबल्स है। सीसीई कितना है आपका? 89 प्लस 98, बराबर कितना आएगा? वेरी गुड, 1,87,000। उसके अलावा ट्रेड रिसीवेबल्स 395 और थ्री लाख फाइव। अच्छा वो ट्रेड रिसीवेबल मैं लेस करूँ क्या? कर मत देना, अपन ने डिस्कस किया हुआ है ना, वो इंटर कंपनी नहीं है भाई।
तो ये आपका हो जाएगा, ये होगा फोर लाख, सेवन लैक्स हो जाएगा मेरे हिसाब से ये, ठीक है। यस करेक्ट मी तो कर देते हैं अपन, करेक्ट। चलो ये हुआ। अब मुझे लाइबिलिटी वाला साइड करना है, वो मैं नीचे कर लेता थोड़ा सा, जगह नहीं है मेरे पास। चलिए पूरी बैलेंस शीट ही मेरे को नीचे ले लेनी चाहिए थी, कोई बात नहीं, दे रहा है दूसरा है, दे रहा है दुरुस्त है, दुरुस्त। चलो कितना आ रहा है, 299। अच्छा तुम लोग कितने अच्छे लोग हैं रे, 299 0 100 ये आ रहा है क्या? ठीक है देखते हैं अपन, अभी एक साइड आने से काम नहीं बनता ना, अगला भी आना चाहिए। ठीक है, इसमें आएगा इक्विटी एंड लाइबिलिटी, इसमें आएगा पहला इक्विटी, इक्विटी में आएगा पहला equity share capital, other equity और एनसीआई भी आएगा। इक्विटी कैपिटल ओनली पेरेंट का लेना, ओनली एच लिमिटेड का आएगा, बराबर कितना आएगा ओनली एच का इक्विटी कैपिटल आएगा 5 लाख, 5 मतलब छोटा कोका कोला, 5 लाख। अब ये अदर इक्विटी के लिए अपन ने प्यारा प्यारा मीठा मीठा स्टेप नंबर 5 बना रखा है, इधर आओ। अरे स्टेप नंबर 5 क्लोज ही नहीं किया अपन ने, क्लोज करो, चलो क्लोज करो इसको, क्लोज। तो आएगा 9 lakh plus one lakh seventy five minus seventy plus ten plus ninety nine six hundred minus four, eleven lakh ten thousand six hundred आ रहा है क्या? Eleven lakh ten thousand six hundred कर दूँ, eleven lakh ten thousand six hundred, आ जाओ इधर, eleven lakh ten thousand six hundred, ठीक है। NCI step number 3 B, year end का एनसीआई निकाल चुके हैं अपन, मेरे ख्याल से इट वाज 2,85,000, वो रिकॉर्ड कर लेना भाई, हो गया। फिर आएगा लाइबिलिटी, देखो लाइबिलिटी में क्या है, एक तो है अपने पास नॉन करंट में फाइनेंशियल लाइबिलिटी बोरिंग्स, कोई चेंज नहीं है उसमें। नॉन करंट में फाइनेंशियल लाइबिलिटी में बोरोइंग्स कितना है वो, 4 lakh plus 1 lakh fifty, it is equal to 5 lakh fifty. और करंट लाइबिलिटी में क्या है मेरे पास, फाइनेंशियल लाइबिलिटी में ट्रेड पेबल्स कितना है वो मेरे पास, 379 प्लस 165 500, Five lakh forty four five hundred लेके प्रभु का नाम लग जाओ काम पे टैली करने के लिए। आओ भगवान जी बचा लेना हमको, ठीक है। <laughs> हाँ चलो देखते हैं <coughs> टैली करता है कि नहीं। Five lakh plus eleven ten six hundred plus two lakh eighty five thousand plus five lakh fifty plus five forty four five hundred. जय माता दी, हो गया भाई साहब टैलीड। Two ninety nine zero one hundred twenty nine lakh ninety thousand one hundred. मजा आ गया सर। मतलब अगर डिविडेंड निकाल दो पिक्चर से तो क्वेश्चन तो होता है। हाँ अगेन आई एम सेइंग होता है, इसका मतलब ये नहीं कि ये बहुत ही ईजी है। ईजी है, लेंदी है ना, तीन घंटे में उसको लिमिटेड टाइम में करना इज अ थिंग। तो वो ऑफकोर्स प्रैक्टिस करोगे, रिवीजन करोगे तो हो जाएगा, ठीक है। एंड मैं आपको ये भी बोल दूं, एग्जाम में ना ऐसे क्वेश्चन के लिए प्रिपेयर्ड रहने का। देखो सौ मार्क का पेपर है, तुम कभी भी इस बात का रोना नहीं रो सकते कि एक क्वेश्चन डिफिकल्ट आ गया, आएगा ना भाई। सौ में से ट्वेंटी थर्टी मार्क्स का तो उन लोग पूछेंगे ना ट्रिकी, वो जो मैनेजेबल पोर्शन है वहां तुम्हारा फोकस रहना चाहिए, ठीक है। चलो तो ये अपना ऑल्टरनेटिव नंबर ए हो गया, पक्का समझता है? ये समझता है तो फिर मैं आऊंगा ऑल्टरनेटिव नंबर बी और सी पे, क्योंकि बी और सी में मैं सिर्फ एक एंट्री मरवाऊंगा और तुमसे सब सिखा दूंगा मैं तुमको। पहले बताओ ए वाला समझता है क्या? पक्की बात, पिंकी प्रॉमिस, एकदम प्रॉमिस सर, ठीक है। चलो अब बी वाले पार्ट पे बात करें क्या, ऑल्टरनेटिव नंबर बी। आओ, आई होप गाइज आपको ए वाला पार्ट समझा। I have tried to simplify this to the maximum maximum extent possible, ठीक है। मतलब जितना हो सकता है मैंने आपको एकदम ईजी करने का ट्राई किया हुआ है इसको, ठीक है। चलो अब आ जाओ, अपन करेंगे बी वाला ऑल्टरनेटिव। बी वाला ऑल्टरनेटिव में क्या है, consider dividend as declared but not paid. मतलब मान लो कि डिविडेंड डिक्लेयर तो हो चुका है बट पे नहीं हुआ। इसका क्या मतलब हुआ, मतलब डिविडेंड के जब एंट्री मारोगे तो आपकी एंट्री कुछ ऐसे बनेगी। सपोज डिविडेंड आपको पे करना है तो dividend expense to cash bank मत करना, आप बोलोगे टू डिविडेंड पेएबल ऐसा, और जो पे कर रहा है उसके लिए वो एक्सपेंस नहीं एक्चुअली वो रिजर्व से कम करेगा, ऐसा एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको। तो सेकंड वाले का ये मतलब है कि आपने डिक्लेयर कर दिया है, मतलब लाइबिलिटी अराइज हो गई, पे नहीं किया आपने अब तक। तो सर क्या फर्क पड़ेगा ये बताता हूं मैं आपको, बट इसके लिए ना आपको एक एडजस्टमेंट वापस पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले एच ने डिविडेंड टेन परसेंट डिक्लेयर किया है, एस ने डिविडेंड टेन परसेंट डिक्लेयर किया है और ए ने पंद्रह परसेंट डिक्लेयर किया है। सबका अलग अकाउंटिंग है। पहले एक और लाइन पढ़ना, dividend were declared but were not accounted for by all the companies in the books before the year end. Dividend का अकाउंटिंग किसी ने भी अपने एसएफएस में नहीं किया है।
देखो ये फर्क है, अपन ने जितने भी पहले वाले सीएफएस के क्वेश्चंस देखे हैं ना, जो आईसीएआई के अपन ने पुराने पहले वाले क्वेश्चंस देखे, जो अपने मॉड्यूल में है, जो प्रीवियस आरटीपी एमटीपी में, हर जगह पता है क्या प्रिजम्पशन होता था कि सब्सिडरी ने अपने एसएफएस में अकाउंटिंग कर दिया है, पेरेंट ने भी उसको अपने एसएफएस में रिकॉर्ड कर लिया है, तो सीएफएस में आके हम उसको एलिमिनेट करते थे। ऐसा कुछ याद है क्या? मैं आपको याद दिलाता हूँ, सुनना वापस से। हर जगह जितने भी पहले क्वेश्चंस किए उसमें प्रिजम्पशन होता था कि सब्सिडरी ने डिविडेंड पे किया है, सब्सिडरी ने अकाउंटिंग कर लिया है, सेकंड पेरेंट ने भी उसको अपने एसएफएस में रिकॉर्ड कर लिया है, तो फिर हम क्या करते थे, उसको एलिमिनेट करते थे। सर एलिमिनेट कैसे करते थे, तो मैं आपको एक रफ वर्क बताता हूं। पहले हम क्या करते थे, in all previously solved questions there was a, a presumption that subsidiary had recorded the dividend paid in SFS and ये मैं स्पेसिफिकली सब्सिडरी के डिविडेंड की बात कर रहा हूँ, सब्सिडरी के डिविडेंड की बात कर रहा हूं मैं, जो सब्सिडरी डिविडेंड अनाउंस कर रहा है वो the dividend which is going to be paid by subsidiary, उसकी बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। In all the previously solved question there was a presumption that subsidiary has recorded the dividend paid in SFS and parent also has recorded the dividend received. तो इसलिए हम पहले पता है क्या करते थे, अगर आपका ये प्रिजम्पशन होता था तो अपन पहले ऐसा करते थे, सब्सिडरी के पोस्ट वाले रिजर्व्स में एड बैक करते थे, बराबर, फिर हंड्रेड परसेंट जितना भी वो डिविडेंड का अमाउंट है, फिर जितना भी पेरेंट का शेयर है वो हम कंसो अदर इक्विटी से लेस करते थे, और जितना भी एनसीआई का शेयर है वो हम एनसीआई के ईयर एंड के बैलेंस से लेस करते थे। अब देखो मेरे को मान के चलना पड़ेगा आपने पहले सीएफएस पढ़ रखा है, अब मैं वो ऐसा क्यों करते थे वो उस डिस्कशन में नहीं जाऊंगा क्योंकि अपन क्वेश्चन कर रहे हैं, कंसेप्ट बता चुका मैं आपको, ऐसे करते थे ना। बट वहां कब ऐसा करना था, where we were presuming that subsidiary ने डिविडेंड पे करके रिकॉर्ड कर लिया है और पेरेंट ने भी उसको इनकम रिकॉर्ड कर लिया है, तो हम ये करते थे। इस बार ऐसा नहीं होगा, इन दिस क्वेश्चन ऐसा मत करना, not to be done in this question for dividend by subsidiary. मैं स्पेसिफिकली सिर्फ सब्सिडरी वाले डिविडेंड की बात कर रहा हूं।
बाकी कंपनी के डिविडेंड का ट्रीटमेंट बड़ा सिंपल है, ठीक है, समझा? ये ये हम पहले करते थे, अब ऐसा नहीं करना। तो आप कैसा करना है सर, सुनो मेरी बात। अगर आप पहले रिकॉर्ड करते थे तो एलिमिनेशन की बातें आती थी, बराबर। अगर आपने पहले रिकॉर्ड ही नहीं किया है तो क्या ये एलिमिनेट करने की बातें आएंगी वापस से? जब आप पहले रिकॉर्ड करते थे तो एलिमिनेट करने की बातें आती थी, इस बार जब आपने रिकॉर्ड ही नहीं किया है तो क्या एलिमिनेट करने की बात आएगी? The answer is no. जब आपने रिकॉर्ड ही नहीं किया है तो एलिमिनेट करने की बात नहीं आएगी। इसका मतलब क्या सर कोई एंट्री नहीं आने वाली क्या? नहीं, एंट्री आएगी। देखो, इंटर कंपनी जो सब्सिडरी और पेरेंट के बीच में होता है वो एलिमिनेट होता है। इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन जो पेरेंट और सब्सिडरी के बीच में होता है वो सब एलिमिनेट हो जाता है, लेकिन जो सब्सिडरी और एनसीआई के बीच में होता है वो एलिमिनेट नहीं होता है, वो रहता है बुक्स में। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मेरा कोई डिविडेंड पेएबल है, मेरा कोई डिविडेंड पेएबल है और मतलब मेरा मतलब पेरेंट का और सब्सिडरी का, सपोज मेरा कोई डिविडेंड रिसीवेबल है और सब्सिडरी का डिविडेंड पेएबल है, तो मेरे और सब्सिडरी का हम असेट लायबिलिटी एलिमिनेट कर देते थे। बट जो सब्सिडरी और एनसीआई के बीच का है उसका एलिमिनेशन कभी नहीं होता है। तो इसलिए अब मैं क्या करूंगा, एक तो लॉन्ग कट तरीका है कि क्योंकि आपने एसएफएस में रिकॉर्ड नहीं किया है तो पहले जाके सबके एसएफएस में रिकॉर्ड करो और फिर जो नॉर्मल प्रोसीजर है वो फॉलो करो, बट वो लॉन्ग कट हो जाएगा, वो बहुत लॉन्ग कट हो जाएगा। वापस से पहला तरीका क्या है कि सब्सिडरी को बोलो भाई तू अपने एसएफएस में रिकॉर्ड कर, पेरेंट को बोलो तू अपने सीएफ एसएफएस में अपनी इनकम रिकॉर्ड कर और फिर ये प्रोसीजर फॉलो करो। वो एक लॉन्ग कट भयंकर, एक है शॉर्टकट। अब मैं आपको शॉर्टकट दे रहा हूं डिविडेंड को लेकर, ठीक है। डिविडेंड शॉर्टकट ये कब फॉलो करना है? जब डिविडेंड का ट्रीटमेंट बुक्स में नहीं हुआ है तब, ठीक है। अब तीन कंपनी के डिविडेंड की बात करेंगे, तीन कंपनी का। मैं पहले जो मेन कंपनी उसकी बात करूंगा, सब्सिडरी का है, ठीक है, मेन सब्सिडरी है। तो पहले डिविडेंड बाय सब्सिडरी, ठीक है। सीधा मैं सीएफएस की बात कर रहा हूं, सीएफएस में क्या इंपैक्ट रहेगा, इंपैक्ट इन सीएफएस। मैं नेट एंट्री बता रहा हूं आपको, ठीक है। जर्नल एंट्री क्या रहेगी, मान लो सिर्फ एनसीआई वाला रिकॉर्ड करना है, बराबर। तो एनसीआई को आप जो भी डिविडेंड दोगे तो बोलना एनसीआई अकाउंट डेबिट टू, हमने क्या माना है ऑल्टरनेट नंबर बी में, dividend is declared but not paid, तो आप बस टू कैश बैंक मत करना, टू डिविडेंड पेएबल कर देना। अब देखो मैं चाहूँ तो इसके ऊपर बहुत राम कथा डिस्कस कर सकता हूँ वापस से कि ऐसा पहले रिकॉर्ड करेगा, एलिमिनेट करेगा तो नेट इफेक्ट ये रहेगा, बट मोटा मोटी ये आने वाला है। एग्जाम में टाइम नहीं होगा उतना सब दिमाग खराब करने का, समझा। तो अगर तुमको ट्राई करना है तो घर पे खाली बैठो तो कर लेना, पहले एसएफएस में इंपैक्ट ले लो फिर सीएफएस में लिमिट कर लो तो भी सेम नेट इफेक्ट आएगा। उस अच्छा इतना रिकॉर्ड कर लो। कितना है सब्सिडी का डिविडेंड कितना था, अब एक एक करके बात करेंगे, ठीक है। मैं इधर हेडिंग दे दूं क्या, alternate number B, रुकना, इसको भी नीचे ले आते और बोलते हैं alternate B, dividend declared but not pay. ठीक है, ये वो अल्टरनेटिव है। अच्छा, सब्सिडी का डिविडेंड का अमाउंट कितना है? बोलता है टेन परसेंट। टेन परसेंट हमेशा किसका लोगे? शेयर कैपिटल का लेना, बराबर क्या। तो एनसीआई का कैसे निकालोगे आप? Dividend by subsidiary is how much? Dividend by subsidiary is two lakh का टेन परसेंट, इक्विटी शेयर कैपिटल उसका टेन परसेंट, तो आएगा ट्वेंटी थाउजेंड। बट एनसीआई का शेयर कितना है? तो ट्वेंटी थाउजेंड इंटू थर्टी परसेंट, ये है आपका डिविडेंड अमाउंट और ये है एनसीआई का शेयर। तो मेरे ख्याल से आएगा छः हज़ार छः हज़ार, तो it will be six thousand and six thousand. तो सी एफ एस में नेट इम्पैक्ट, सी एफ एस में डिविडेंड का नेट इम्पैक्ट सिर्फ इतना रहेगा कि एक तरफ आपका एनसीआई जो है वो कम हो जाएगा और एक तरफ लाइबिलिटी एक क्रिएट करनी है आपको डिविडेंड पेएबल की। पहला एक ये तरीका है। सेकंड तरीका क्या है? एस एफ एस में जाके पहले सब्सिडरी के डिविडेंड रिकॉर्ड करो, पेरेंट के इनकम में बुक करो और फिर ये वाला फॉलो करो, वो लॉन्ग कट हो जाएगा। तो नेट ये फॉलो कर लो, ठीक है। दूसरा, और डिविडेंड किसने पे किया था? बाकी दोनों का डिविडेंड बड़ा सिंपल है, सुनना। एक और डिविडेंड पे किया था, डिविडेंड पेड बाय पेरेंट। अच्छा, जो पेरेंट ने पे किया, पेरेंट ने डिविडेंड सब्सिडरी को नहीं पे किया, पेरेंट ने डिविडेंड अपने होल्डर्स को पे किया है। तो ये जो डिविडेंड पे करेगा उसका इंटर कंपनी से कोई लेना देना नहीं है, ये अलग है। तो इसका कैपिटल कितना था भाई? इसका कैपिटल वाज नाइन फाइव लैक्स, तो इसने पे किया होगा फाइव लैक्स का टेन परसेंट, पचास हजार। डिविडेंड की नॉर्मल एंट्री क्या होती है? आप बोलते हो कंसोलिडेटेड अदर इक्विटी, आपके रिजर्व्स कम होते हैं डिविडेंड एक्सपेंस की वजह से। टू, हम क्या मान रहे हैं, यहाँ हमने डिविडेंड पे नहीं किया है, तो आप बोलोगे to dividend payable, to dividend payable कितना? फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड। इसका इंपैक्ट क्या रहेगा? आपका कंसो अदर इक्विटी बढ़े, सॉरी घटेगा, लेस होएगा और डिविडेंड पेएबल एक लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी। टेंशन मतलब मैं सारा इंपैक्ट बैलेंस शीट पे क्या रहेगा दिखाऊंगा, बहुत सिंपल है। उसके बाद तीसरा है डिविडेंड बाय एसोसिएट। अब देखो एसोसिएट ने जो डिविडेंड बांटा उससे मेरे को फर्क नहीं पड़ता है, उससे मेरे इक्विटी मेथड पे क्या फर्क पड़ेगा वो देखना है। एसोसिएट ने जो डिविडेंड बांटा उससे मेरे को नहीं फर्क पड़ता, मेरे को सिर्फ ये देखना है मेरे इक्विटी मेथड के इन्वेस्टमेंट पे क्या फर्क पड़ेगा। आपको पता है ना, मैंने बताया था dividend is like a रिकवरी ऑफ योर इन्वेस्टमेंट, बराबर। तो उसकी एंट्री क्या रहती है? अगर पैसा आ गया तो आप बोलोगे bank account debit to investment, अगर पैसा नहीं आया तो बोलेंगे dividend receivable to investment, simple. वापस से एसोसिएट ने डिविडेंड बांटा, उसका मेरे सीएफएस पे क्या इंपैक्ट है? पेरेंट बोलेगा मैं देखूँगा मेरे इन्वेस्टमेंट पे क्या इंपैक्ट आ रहा है बस, क्योंकि एसोसिएट का अपन सब कुछ रिकॉर्ड नहीं कर रहे। जैसे सब्सिडी का क्या करते हैं, सब्सिडरी का अपन सब कुछ रिकॉर्ड करते हैं, इसलिए अपन देखते हैं कि सब्सिडरी ने लाइबिलिटी बुक की तो मेरे को भी लाइबिलिटी बुक करनी पड़ेगी, सब्सिडरी लाइबिलिटी बुक की मेरे को भी बुक करनी पड़ेगी। एसोसिएट में ऐसा नहीं है, एसोसिएट में I am only concern with my share of investment, बराबर, मेरा इन्वेस्टमेंट पे क्या इंपैक्ट है, तो it is dividend received is like a recovery of investment. Less करते हैं ना आप इन्वेस्टमेंट से, तो एंट्री क्या है, पैसा आ गया तो bank account debit to investment, पैसा नहीं आया तो dividend receivable to investment, simple. तो इधर आ जाओ, डिविडेंड बाय एसोसिएट, बराबर। इधर चाहिए तो नोट लिखा दूँगा एक, पहले एंट्री लिख लो फिर नोट लिखाता हूँ। जर्नल एंट्री हमने क्या माना है, dividend declared but not paid, पैसा नहीं आया, तो आप बोलोगे dividend receivable to investment in A limited. अच्छा, ए का, ए ने कितना डिविडेंड बांटा भाई, एक लाख का टेन परसेंट, बट मैं सब कुछ मेरे शेयर जितना ही करूँगा, that is my share in associate forty percent, four thousand, four thousand. इसका इंपैक्ट क्या रहेगा, आपका इन्वेस्टमेंट गिरेगा और बैलेंस शीट में डिविडेंड रिसीवेबल आप बुक करोगे, ये इसका इंपैक्ट रहेगा। अब आप सोचो ये एंट्री बेचारे बच्चे को एग्जाम में क्लिक होने वाली है क्या, सवाल ही नहीं उठता है। और ये पंद्रह परसेंट है डिविडेंड, सॉरी सॉरी सॉरी, पंद्रह परसेंट है सर, सर पंद्रह परसेंट है sir, thank you for reminding, it is fifteen percent, तो ये छः हज़ार हो जाएगा फिर। हाँ, तो बेचारे बच्चा पहली बार में तो कहाँ से क्लिक करेगा ना ये, तो पहला असम्पशन अच्छा था उनके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, बट फिर अभी यार सीख रहे हो तो पूरा सीख लो ना अच्छे तरीके से। ऐसा सबको पहले एंट्री समझे क्या, ये एंट्री समझे ना, इंपैक्ट बड़ा सिंपल है, वो बैलेंस शीट ऐसे बनेगी, ऐसे ऐसे बनेगी बैलेंस शीट। बाकी तुमको समझा क्या ये वाला पार्ट पक्का? ठीक है, क्लियर है ना ये वाला पार्ट? ठीक है, इसमें नोट लिखा दूँ एसोसिएट में, we do not consolidate asset and liability of associate. We do not consolidate asset and liability of associate. Therefore, liability of dividend payable is not recorded in CFS. We just record R मतलब H Limited's share of dividend receivable. We do not consolidate asset liability of associate. बराबर। Therefore, liability of dividend payable is not recorded in CFS. We just record our share of dividend receivable. Krishna ने एकदम करेक्ट बोला है सर। कृष्णा ने पूछा सर बेसिकली मतलब पेरेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एंट्री करनी है, एकदम सही। बस फर्क इतना है सब्सिडरी वाले केस में हमको ये एंट्री भी मारनी पड़ती है बिकॉज सब्सिडरी का हम सब कुछ टेक ओवर करते हैं। सब्सिडरी को बोलते हैं जो तेरा है वो मेरा, तो अगर कोई चीज़ सब्सिडरी को पे करने लाइबिलिटी है तो हम भी टेक ओवर करेंगे उसको, ऐसा सीएफएस में। बस क्लियर है वाला पार्ट। ये इंपॉर्टेंट है यार, ये समझाने में एनर्जी आती है अपने को, एनर्जी यहाँ लगती है। अब है ना, मैं पता है क्या करूँगा, आपके लिए काम आसान करूँगा। अगर मैं पूरा क्वेश्चन सॉल्व करूँगा ना तो आपको कभी भी इंपैक्ट दिखेगा ही नहीं। अब देखो मैं क्या मस्त काम करूँगा, सुनो अब आप देखना सिर्फ step two, step three, step four, five, ये पूरा कॉपी, ठीक है। अब है ना आपको पूरा इंपैक्ट समझेगा कि कैसा इंपैक्ट लेना है इसका। डन, इधर किया पेस्ट, डिलीट। अब ये मैं पूरा क्वेश्चन करूंगा एज पर ऑल्टरनेटिव नंबर वन, जिसमें step, sorry alternative number two, step number one था पीसी सेवेंटी परसेंट, फाइव लाख सिक्सटी था। अब है ना सुनना, आप करो मत, आप देख लो, कॉपी आप आराम से बाद में कर लेना, घर पे इसी बहाने प्रैक्टिस भी हो जाएगी थोड़ी सी। अब देख लो, ये जो एंट्रीज है ना, बस इसका इंपैक्ट सोल्यूशन में लेना है। ऑल्टरनेटिव नंबर बी में ये जो एंट्रीज है बस इसका इंपैक्ट सोल्यूशन में लेना है। कहाँ का इंपैक्ट आएगा? एक इंपैक्ट आपके एनसीआई में आएगा, बराबर, एक इंपैक्ट आपके अदर इक्विटी में आएगा, और एक इंपैक्ट आपके इन्वेस्टमेंट इन ए लिमिटेड में आएगा। बाकी दूसरे दूसरे इंपैक्ट, दो डिविडेंड पेएबल है, डिविडेंड रिसीवेबल, मैं इंपैक्ट लेता हूँ। सुनो मेरी बात एक एक करके। सबसे पहले क्या मेरा पीसी बदलेगा? नहीं सर। क्या मेरा आईएनए बदलेगा? कुछ नहीं बदलेगा सर। पहला इंपैक्ट एनसीआई में था, तो मेरा एनसीआई कैसे बदलेगा देख लो। अब जो बदलेगा ना मैं उसको एक अलग पेन में लिख लेता हूँ। कौन सा पेन ले लूँ मैं, दिखना चाहिए वैसा पेन लेना है, नहीं नहीं दिखेगा नहीं। मैं इसको है ना ऑरेंज पेन में ले रहा हूँ, ऑरेंज पेन में, ठीक है। आई होप वो विजिबल होगा तुमको। लेस डिविडेंड बाय सब्सिडरी, कितना अमाउंट था? अब डिस्कशन पूरा कर चुके हैं, सिर्फ अमाउंट का इफेक्ट लेना है। तो it was, it will come to two lakh seventy nine thousand हो जाएगा अभी आपका एनसीआई। जो भी चेंज है वो मैं इस पेन में लूंगा, ऑरेंज पेन में। I hope it is visible, ठीक है। ये पहला, तो मैंने एक इंपैक्ट ले लिया, जो लिया उसको टिकी मार देंगे अपन, ले टिकी। उसके बाद फिर कंसो अदर इक्विटी डिविडेंड एक्सपेंस पचास हजार से कम होना चाहिए मेरा, क्योंकि पेरेंट ने बांटा डिविडेंड है, ठीक है। तो बाकी सब कुछ सेम है, बाकी गुडविल में कोई चेंज नहीं है, सिर्फ जो कंसो अदर इक्विटी है इसमें एक और एडजस्टमेंट आ जाएगा।
ठीक है, वो एक्चुअली पेरेंट का एडजस्टमेंट है, तो मैं इसको थोड़ा नीचे खींचूंगा, ठीक है, और लिखूंगा लेस डिविडेंड बाय पेरेंट पचास हज़ार रुपया। मेरा फाइनल अमाउंट विल चेंज ना, कितना हो जाएगा फाइनल अमाउंट देखो, नाइन लाख माइनस फिफ्टी, अच्छा जितना पहले था eleven lakh one thousand six hundred था मेरे ख्याल से, पहले अमाउंट कितना था रे अपना, पहले अमाउंट था eleven lakh ten thousand six hundred था, सॉरी, तो eleven lakh ten thousand six hundred था, उसमें से पचास हज़ार और कम हो जाएगा, तो it will be ten sixty six hundred. ये चेंज है आपका, बराबर, ये आपका नया आ गया, ये मेरा दूसरा इंपैक्ट भी हो गया, ठीक है। उसके अलावा और क्या था इफेक्ट, एक था आपका इन्वेस्टमेंट इन ए लिमिटेड कम होना चाहिए, बराबर, आओ ना कम करते हैं सर, इसके सेकंड इफेक्ट कहाँ लोगे, बैलेंस शीट में लूंगा, सबके सेकंड इफेक्ट बैलेंस शीट में लूंगा, पहले मैं सिंगल इफेक्ट दे रहा हूं। तो जो मेरा इन्वेस्टमेंट है यूआरपी के बाद खत्म हो गया था ना, आप सिर्फ देखो, आप लिखो मत, आप लिखोगे कब, घर पे प्रैक्टिस करते समय। तो हम बोलेंगे डिविडेंड फ्रॉम एसोसिएट, क्या था one lakh into fifteen percent into forty percent था छः हज़ार, तो आपका ये वैल्यू गिर जाएगा। पहले it was two five six hundred minus six thousand, it will come to, it will come to one ninety nine six hundred. ये तीसरा चेंज। तो तीनों डिविडेंड का एक एक इफेक्ट मैंने ले लिया, सेकंड इफेक्ट आएगा बैलेंस शीट में, ठीक है। चलो अब जब बैलेंस शीट बनाओगे तो कौन से अमाउंट चेंज होंगे, सबसे पहला मेरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट one ninety nine six hundred, उसके अलावा मेरा और क्या चेंज होएगा, एनसीआई और अदर इक्विटी, ये दो चेंज होएगा। अदर इक्विटी हो जाएगा टेन लाख सिक्सटी सिक्स हंड्रेड और एनसीआई हो जाएगा two lakh seventy nine thousand, बराबर। उसके अलावा और क्या चीजें आनी चाहिए, सबके सेकंड इफेक्ट क्या थे, दो था आपके पास dividend payable, you had two dividend payables, तो एक छह हजार और एक पचास हजार, टोटल हो गया fifty six thousand dividend payable, और एक था डिविडेंड रिसीवेबल छह हजार रुपये का, नेट मत कर देना, वो आपस का नहीं, अलग अलग है वो सारे, ठीक है। तो डिविडेंड रिसीवेबल असेट साइड में एक लाइन छोड़ा है क्या मैंने, इधर तो जगह होगी, एडजस्ट करना पड़ेगा, नहीं है जगह, थोड़ा सा मैं जगह बना लेता हूँ, ठीक है।
डिविडेंड, डिविडेंड रिसीवेबल 6000, और एक तरफ आप, आपका आ जाएगा dividend payable 50,000 plus 6,000, it was 56,000। अब जब मैं ऐसे करता हूँ तो let's see if it tallies और नॉट। ठीक है, मेरा पीपी है ten lakh thirty plus one ninety nine six hundred plus eight sixty seven five hundred plus one lakh eighty seven thousand plus seven lakh plus six thousand. तो ये सेम अमाउंट पे टैली होता है, सेम अमाउंट पे two double nine zero one hundred. Let's see नीचे वाला five lakh plus ten sixty six hundred plus twenty seven two lakh seventy nine thousand plus five lakh fifty plus five forty four five hundred plus fifty six thousand two nineteen two double nine zero one hundred. तुम समझे? अब देखो ये क्वेश्चन लेंदी पता है क्यों लग रहा है आपको अभी, क्योंकि मैं अभी केस टू डिस्कस कर रहा हूँ ना, एग्जाम में दोनों थे ना करना था, कोई भी एक करना था। तो ये सीखने का पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा चीज़ है। सबको समझा क्या? मैंने जानबूझ के ऑरेंज में लिखा है ताकि जब आप रिवाइज करो आपको दिखे ना क्या क्या चेंज हुआ इसकी वजह से। पूरा सोल्यूशन तो ना चेंज होने वाला है, तो वो दिखने में आपको ऐसा लगेगा कि अच्छा हाँ इतना ही चेंज है मेरा। तो ये एंट्रीज आर इंपॉर्टेंट। सर अब तो ऑल्टरनेटिव नंबर सी बाकी है, सी तो बहुत चिंदी है, सी तो बहुत चिंदी है, सुनना। अब मैं पूरा बी कॉपी करूंगा, चलो मैं सी की बात कर लेता हूं, इधर आ जाओ। Alternate number C, alternative C क्या बोलता है? बोलता है फर्क इतना है बस कि उसमें डिविडेंड डिक्लेयर्ड और पेड दोनों है, डिक्लेयर भी है लेकिन पेड है बस, डिविडेंड डिक्लेयर्ड एंड पेड। अब चलो मैं देखता हूं कि तुमको आता है कि नहीं आता। अगर इसका जवाब तुमने दिया मतलब you have understood the question wholly and solely, ठीक है। एंट्री सेम रहेगी, सिर्फ एक चीज चेंज होएगा, बताओ क्या? ये ऑल्टरनेटिव नंबर बी है ना, ये सेम रहेगा, ये सेम रहेगा पूरा। Only one thing will change. If you can tell me what will change, मैं मान जाऊंगा आपको समझ गया। बताओ क्या? वेरी गुड आंसर, सुनना ना, बताओ क्या चेंज होएगा। वेरी गुड आंसर। जहां जहां आपने पेबल कर रखा है ना, जहां जहां आपने पेबल कर रखा है बराबर, बस ये कट के पता है क्या हो जाएगा, ये कट के, ये कट के आपका बैंक हो जाएगा। Very good answer, very good Ruchi, very good Shashank, Himesh, Vedashree, Sarthak, Shobhana, very good, very good Meet. बस ये पेबल जो है ये कट के हो जाएगा बैंक, ये जो रिसीवेबल है ये कट के हो जाएगा बैंक।
इसका मतलब इसकी बैलेंस शीट इज सेम, पूरा working, all workings are same as alternate. इसका मैं बोलूंगा ऑल स्टेप्स एंड वर्किंग्स। देखो जो फर्स्ट इफेक्ट है वो तो सेम रहा, फर्स्ट इफेक्ट तो सेम रहा, वो तो चेंज नहीं होएगा, तो all working are same as alternative. B, what will change? Balance sheet will change. अब आता हूं बैलेंस शीट के डिस्कशन पे, रुको। इसको किया कॉपी, इधर लाके किया, कॉपी हुआ ही नहीं, रुको, इसको किया कॉपी, इधर लाके इसको किया, अरे पेस्ट हो जा राजा। चलो मेरे को होली एंड सोली कॉपी करना पड़ेगा क्या? अब होएगा ना पेस्ट, पेस्ट, ये ले, बताओ क्या होएगा? डिविडेंड रिसीवेबल निकल जाएगा, बराबर, उसके अलावा डिविडेंड पेएबल निकल जाएगा। सिर्फ एक चीज चेंज होएगी बैलेंस शीट में, बताओ क्या? रिसीवेबल निकल गया, पेएबल निकल गया, सिर्फ बैंक एडजस्ट होना चाहिए। बैंक में नेट इंपैक्ट कितना आना चाहिए एक्स्ट्रा, तो 6000 कम होएगा, 50,000 कम होएगा, 6000 बढ़ेगा, बस। तो अपना जो कैश बैंक था, कैश बैंक, ये आपके लिए भयंकर बन जाएगा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसका अमाउंट विल चेंज, बराबर। इसका अमाउंट क्या होएगा चेंज, जितना भी था वो तो ठीक है, उसमें आप बोलते ना थोड़ा अलग पेन से करना पड़ेगा, तो मैं बोलूंगा लेस 6000 लेस 50,000 ऐड 6000। अब ये क्यों ऐड किया, इसका सोर्स जनरल एंट्री में जाके देखना, मतलब नेट नेट आपको 50,000 से गिराना है, तो आपका होएगा 89 प्लस 98 माइनस 50, नेट में गिराया तो आपको जवाब आएगा 1,37,000। This is important here. अच्छा मैं इसको ऑरेंज में नहीं कोई दूसरे पेन से लिखता हूँ ताकि वो मैं दिखा पाऊँ उसको रेड हाईलाइट में। Only cash bank is changing, only this will change, rest everything is same. Of course tally amount will also change. Tally amount अब इस पे नहीं होगा तो आपको निकालना पड़ेगा नया टैली अमाउंट। मैं कर लूँ ten lakh thirty plus one ninety nine six hundred plus eight sixty seven five hundred plus one lakh thirty seven thousand plus seven lakh, twenty nine thirty four one hundred. मेरे ख्याल से मेरे को जवाब आ रहा है twenty nine thirty four one hundred, twenty nine thirty four one hundred, twenty nine thirty four one hundred. Sir check तो कर लो, ऐसे लिख दिया आपने, चेक कर लेता हूँ। Five lakh plus ten sixty six hundred plus two lakh seventy nine thousand plus five lakh fifty plus five forty four five hundred, twenty nine thirty four one hundred. Done, this is over, this question is over. मजा आ गया भाई अपने को।
ठीक है, ये क्वेश्चन का पीडीएफ में डाल दूंगा आपके लिए, आपके उस पर डाल दूंगा मैं, बोर्ड नोट्स वगैरह में डाल दूंगा पीडीएफ इसका क्वेश्चन का, आपके पास नहीं होगा ना किताब में तो मैं डाल दूंगा, ठीक है। चलो, तो ये रहा आपका question. Again I will just repeat, tension मत लेना ऐसे क्वेश्चंस का, ऐसे क्वेश्चन को सीख सीखने का इस क्वेश्चन से, ठीक है, कि हम नया क्या सीख के जा रहे हैं। ये लोड मत लेना कि अभी मेरे एग्जाम में आया तो क्या होगा, अब तेरे एग्जाम में आया तो तेरे को तो आता है, अगर तेरे एग्जाम में कुछ नया आया तो कैसे डील करना है, मैंने क्या बताया, जो अच्छे से आता है ना पार्ट उसको पहले कवर करना, ऐसे क्वेश्चन को लास्ट में करना। मैं बताऊँ, चलो तुमको क्वेश्चन नहीं आता हो, क्या तुम बेसिक पीसी लिख के आ सकते थे? क्या तुम बेसिक टाइम ये सब आईएनए वगैरह कर सकते थे? बराबर। चलो डिविडेंड तुमसे नहीं हुआ तो उसके बाद जब आप सीएफएस बनाने को आओगे सीएफएस, तो उसमें जिस अमाउंट में चेंज नहीं है वो तो लिख सकते थे ना आप, जैसे पीपी में कोई चेंज नहीं है वो लिखने का, इसमें कोई चेंज नहीं है, अरे बेसिक बेसिक तो लिखो। चौदह मार्क का क्वेश्चन है, चार तो मिले, और थोड़ा बहुत आता तो सात तो मिले, और अच्छे से आएगा दस तो मिले। ऐसा दिमाग लगाने का एग्जाम में। तुम क्या है, तुम है ना या तो इसको पहले कर लेते हो तो फंस जाते हो, है ना, या फिर तुम उसको बोलते हो करते ही नहीं हो तो फंस जाते हो। करने का जितना अपने लिमिट, जैसे इक्विटी कैपिटल सिर्फ एच का आएगा ना भाई, इसका आधा दिमाग होता है, ये सबका आधा दिमाग होता है ऐसा, ठीक है। तो कभी भी आपके अटेम्प्ट में भी ये छोड़ के भी कोई नया क्वेश्चन दिख जाए किसी भी चैप्टर का, तो you know how to deal with it, just try to score some marks in that, और जो अच्छा पार्ट है आपके पेपर में निकालना है अपने को उसमें, ठीक है। चलो, तो इसी बात पे I will wrap up the session. I hope this was helpful. मैंने बेस्ट ट्राई किया इसको मैं समराइज करूँ आपके लिए। आप वापस अगर आईसीआई का रेफर करोगे कुछ नहीं समझेगा आपको, बहुत ट्रिकी है वो, समझेगा बट बहुत समय जाएगा। तो अगर ये समझ गया तो इट इज़ डन. बहुत मेहनत से मैंने इसका समराइजेशन लाया था भाई, मेरे को भी, मैं सच्ची बोलूँ मुझे भी करते करते, जैसे मुझे समझ तो गया था सोल्यूशन इनका, बट इसको इस लेवल पे लेकर आना कि मैं एक एंट्री में कैसे बिठाऊँ इसको, कि भाई ये एंट्री मारी और टैली हो गया नेट करके, तो वो करने में मुझे भी बहुत समय गया था, ठीक है। तो I hope this effort is helpful for you, ठीक है। बाकी आपके पास कोई दूसरा मेथड है, सेम आंसर आता है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो शुक्रिया everyone, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye. And इसी बात पे के भाई साहब।